Latest updates के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
अनन्याश्चिन्तयन्तो मां ये जनाः पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्।
ओम प्रजापतये स्वाहा इदं प्रजापतया। ओम इंद्राय स्वाहा इदं इंद्राय। ओम सोमाय स्वाहा इदं सोमाय। ओम अग्नये स्वाहा इदम अग्नये।
आइए लाला जी। चाचा जी नमस्ते।
जीते रहो, जीते रहो बेटा। भाई राम और श्याम, तुम लोग बड़े भाग्यवान हो जो अपने पिता की 60वीं सालगिरह मना रहे हो। भगवान तुम्हारे ऊपर ये साया 40 बरस और रखे।
Good morning everybody. क्या आप ही सेठ शांति स्वरूप हैं, the great man?
जी कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, मैं तो उनका नमकखार दोस्त हूँ। अब मेरा नाम करमचंद है, आप कौन हैं?
मैं टाइम्स वीकली का खास कॉरेस्पॉन्डेंट हूँ। सेठ शांति स्वरूप की 60वीं सालगिरह पर उनके इंटरव्यू के लिए आया हूँ।
जरूर जरूर, लेकिन सबसे पहले आप सेठ शांति स्वरूप के बड़े लड़के से मिलिए। ये है mister Ram.
Mister Ram, son of a great father.
और ये है इनकी धर्मपत्नी मंगला देवी।
नमस्ते जी। मिस्टर राम, क्या आप बिजनेस में अपने पिताजी का हाथ बटाते हैं?
अजी साहब, सेठ जी के हर लड़के का अपना अपना कारोबार है।
Very good, very good.
Mister Ram के पास कपड़े के मिलों की एजेंसियां हैं और ये है इनके छोटे भाई मिस्टर श्याम।
Great.
इनके पास मोटर कंपनी की एजेंसियां हैं। और ये है इनकी धर्मपत्नी सरिता देवी।
नमस्ते।
और ये मत सोचिए कि सेठ साहब का कोई तीसरा बेटा नहीं, मैं उनका सबसे छोटा बेटा हूँ और मेरा नाम है ब्यूटीफुल रेड।
Beautiful red?
हाँ हाँ, सुंदरलाल।
ग्रेट।
और मैं अभी तक कंवारा हूँ, लेकिन कुछ ही दिनों में इम्तिहान पास कर लूंगा।
भगवान आपको 100 वर्ष की आयु दे।
पंडित जी, हमारी भी भगवान से यही प्रार्थना है।
अरे आओ करमचंद आओ।
सेठ जी, जन्मदिन मुबारक हो। भाभी आपको भी बधाई हो।
गीता, ये हमारे घर की छोटी सी गुड़िया है।
I see.
हमारी सबसे छोटी बहन।
Very good.
Gita पिताजी की लाडली है, अभी पढ़ती है और पढ़ाई के साथ साथ इसे नाच का भी बहुत शौक है।
मैं आपके कुलदेवता का प्रसाद भी लेकर आ गया।
कृष्ण मंदिर हो आए मुनीम जी?
जी।
बड़े वक्त पर पहुंचे।
चलो।
देखिए, हर जन्मदिन पर आप अपने पुरखों के मंदिर में कृष्ण दर्शन के लिए जाते थे। 2-3 सालों से मुनीम जी को भेज।
क्या करें पार्वती, भगवान ने काम इतना दे रखा है कि भगवान के दर्शन की फुर्सत नहीं मिलती। और फिर बड़ों ने भी तो कहा है, सब कुछ भगवान पर छोड़ दो, वो खुद देखभाल करेगा। क्यों करमचंद?
बिल्कुल ठीक है सेठ जी।
शर्म नहीं आती, तीसरी बार मैट्रिक में फेल हुआ है।
दीदी क्यों मारती हो बेचारे को? 8वीं 9वीं क्लास में तो ये एक एक बार फेल हुआ था, अब 10वीं क्लास में कम से कम 3 बार तो फेल होना चाहिए।
मामा, आखिर मैं तुम्हारा ही तो भांजा हूँ। तुम भी तो मैट्रिक में 2 बार फेल हुए थे।
अरे सुंदर का क्या मुकाबला करता है, वो तो करोड़पति का बेटा है।
तो क्या हुआ, मामा अगर करोड़पति के बेटे हैं तो मैं भी करोड़पति की बेटी का बेटा हूँ।
इसी बहम में रहे तो भूखे मरोगे उम्र भर।
देखिए दीदी, जरा आहिस्ता बोलो, बाहर के लोग आए हुए हैं।
अच्छा अच्छा, आओ।
ये हमारी सबसे बड़ी बहन Devki दीदी है, लेकिन बेचारी अभागन है। इस हरे भरे संसार में यही एक डाली है जो भरी बहार में मुरझा गई। मेरा मतलब है विधवा है, और वो उनका लड़का बनवारी था। सेठ साहब, ये टाइम्स वीकली के खास रिपोर्टर है।
ओ मिस्टर दास।
जी हाँ, ये हमारे कारोबारी और घरेलू जिंदगी के बारे में इंटरव्यू के लिए आए हैं।
It's an honour to meet such a great personality like your great self. <laughs> माफ कीजिए, ये आपकी धर्मपत्नी है।
अरे महालक्ष्मी है, महालक्ष्मी।
A great lady. नमस्ते।
तुम भी अजीब हो मामा, रुपयों की थैली ऊपर ही भूल आए। जानते नहीं आज शनिवार है, बाहर कितने लोग हमारा इंतजार कर रहे हैं।
अरे पूजा की गड़बड़ में याद नहीं रहा रे।
<laughs> वाह मामा, 60 बरस के होते ही तुम्हारी याददाश्त भी कम हो गई। जब 90-100 बरस के हो गए तो फिर क्या होगा?
90-100।
और नहीं तो क्या।
हाँ, लाला सिगरेट ला।
Looks to be the greatest personality in this great house.
मामा ये क्या बोलते हैं?
अरे तेरी तारीफ कर रहे हैं।
अच्छा,
ये आपके रिश्तेदार हैं?
रिश्तेदारी समझ लीजिए।
समझो क्या मामा, अगर कोई रिश्ता होगा तभी कहोगे ना।
कन्हैया चुप रह तू।
क्या आपका कोई रिश्ता नहीं?
मिस्टर दास, इसका हमारे पिछले जन्म का जरूर कोई रिश्ता है। जब ये छोटा सा था, करीब 1.5 साल का, तो हमारे पुरखों के कृष्ण मंदिर में हमें मिला था। बहुत कोशिश की मगर पता नहीं चला किसका बच्चा है, कहां से आया है।
मामा साफ साफ क्यों नहीं कह देते कि मैं अनाथ हूं?
कन्हैया, तू अनाथ है, फिर बता मैं किसकी माँ हूँ?
मामी तुमने तो कह दिया, यही बात मामा नहीं कह सकते थे?
अरे भूल हो गई कन्हैया, माफ कर दे। माफ नहीं करेगा?
ठीक है, माफ किया।
अच्छा तो जला सिगरेट
लाओ।
राम। हाँ जी। तुम जरा मिस्टर दास की खातिर तवाजु करो, और भाई करमचंद तुम भी अपना नाश्ता वास्ता करो।
जरूर जरूर सेठ जी, जिंदगी भर आप ही का खाया है।
अब चलो मामा जल्दी, बाहर लोग कब से खड़े हैं। चलो मामी तुम भी, अंटू शंटू चलो चलो जल्दी।
सेठ जी कहाँ जा रहे हैं?
आज शनिवार है ना, पिताजी हर शनिवार को जरूरतमंदों की मदद करते हैं।
मामा मामा ये क्या नंगे पांव बाहर जा रहे हो? लो चप्पल पहनो।
तुझे तो हमारी हर बात का ख्याल रहता है।
सेठ जी मुबारक हो।
कैसी तबीयत है अमीर मियाँ?
दुआ है आपकी सेठ, आप इस दौर के हातिम ताई हैं। अल्लाह हम सब की उम्र आपको लगाए।
वाह वाह चाचा, क्या बात कही है तुमने, तुम्हारे मुंह में घी शक्कर।
जाने जरा देख के गाड़ी चलाया करो, लगी तो नहीं तुम्हें?
मर जाती तो अच्छा होता। बीमार माँ के लिए एक एक पैसा जोड़कर दवा खरीदी थी, वो भी मिट्टी में मिल गई।
तुम फिक्र न करो, हम तुम्हें और दवा खरीद देंगे। आओ हमारे साथ गाड़ी में, उठ सकोगी? ये तो माया भाभी है, हालत क्या हो गई?
बहन, तुम माया देवी हो ना?
हाँ, आप कौन हैं?
पहचाना नहीं भाभी? एक जमाने में हम तुम्हारे साथ रहते थे जब हमारी नई नई शादी हुई थी।
हमारे साथ तो एक जमाने में शांति स्वरूप रहते थे।
भाभी हम ही तो है शांति स्वरूप।
भैया तुम बैठो बैठो बैठो। बीमारी से नजर भी कमजोर हो गई है।
आप लोग ये मकान छोड़कर कहीं बाहर गए थे क्या?
जी हाँ, हम लोग ये मकान बेचकर नागपुर चले गए थे, लेकिन वहां मेरे बड़े भैया जो उस वक्त 7-8 साल के थे, सर्कस की शौक में एक दिन घर छोड़कर चले गए, फिर कभी वापस नहीं आए। पिताजी को बहुत सदमा पहुंचा और साथ साथ उनका कारोबार भी तबाह हो गया। वो इन्हीं सारे गमों में चल बसे।
चल बसे?
जी हाँ, फिर हम बंबई वापस आ गए। अब हम यहाँ किराएदार की हैसियत से रहते हैं।
बेटी, सुन के बहुत अफसोस हुआ कि लाला जी का देहांत हो गया। बड़े नेक आदमी थे, हमें बहुत चाहते थे, अपना छोटा भाई समझते थे।
किस्मत ने इस वक्त एक बार फिर तुमसे मिला दिया, अच्छा हुआ। अपना पेट काट काट कर किसी तरह इसे पढ़ा लिखा तो दिया। अब इसकी शादी की चिंता है।
तुम लक्ष्मी की चिंता न करो, भगवान ने हमें बहुत कुछ दे रखा है। मैं तुम्हें वचन देती हूँ, लक्ष्मी की शादी मैं अपनी बेटी की तरह करूंगी।
बहन, तुमने मेरे सर से बहुत बड़ा बोझ उतार दिया।
क्या तकलीफ है इन्हें?
डॉक्टर कहते हैं हार्ट ट्रबल है।
Heart trouble?
जी हाँ, कल से 2 बार दौरा पड़ चुका है।
सुनिए, माया बहन को दिल की बीमारी, ये घुटा घुटा सा कमरा, ना हवा ना रोशनी, क्यों ना हम इन्हें अपने घर ले चले?
क्यों नहीं, कहो ना इनसे।
माया बहन चलोगी ना हमारे साथ? माया बहन, माया बहन।
माँ,
गधे महाराज की जय हो, महाराज गधे की जय हो। न जाने मेरे माँ बाप, मेरी बहन इस वक्त कहाँ होंगे। अब तो आप ही आप हैं मेरे लिए। सर्कस में मैंने सब जानवरों से दोस्ती की, लेकिन किसी ने मेरा साथ न दिया। उम्मीद है कि आप मेरा साथ न छोड़ेंगे। मैं आपसे वादा करता हूं, अगर आप मेरा खर्चा संभालने में मेरी मदद करेंगे तो मैं एक दिन आपको गधों का लीडर बना दूंगा, और हो सकता है आगे चलकर आपकी कौम के लिए मैं एक अलग सूबा भी बनवा दूं। पधारिए।
मेरा गधा गधों का लीडर कहता है कि दिल्ली जाकर सब मांगे अपनी कौम की मैं मनवा कर आऊंगा, नहीं तो घास न खाऊंगा। मेरा गधा गधों का लीडर कहता है कि दिल्ली जाकर सब मांगे अपनी कौम की मैं मनवा कर आऊंगा, नहीं तो घास न खाऊंगा। ओ मेरा गधा गधों का लीडर। सबसे पहली मांग हमारी धोबी राज हटा दो। सबसे पहली मांग हमारी धोबी राज हटा दो। अब न सहेंगे डंडा चाहे फांसी पर लटका दो। गर ना मानी सरकार किया इनकार तो UNO तक जाऊंगा, नहीं तो घास न खाऊंगा। मेरा गधा गधों का लीडर। दूजी मांग के जात हमारी मेहनत करने वाली।
दूजी मांग के जात हमारी मेहनत करने वाली, फिर क्यों ये इंसान गधे का नाम समझते गाली। ना बदला ये दस्तूर तो हो मजबूर, मैं इन पर केस चलाऊंगा, नहीं तो घास न खाऊंगा। मेरा गधा गधों का लीडर। तीजी मांग हमारी हमको दे दो एक एक क्वार्टर। तीजी मांग हमारी हमको दे दो एक एक क्वार्टर। हफ्ते में एक बार घास के बदले मिले टमाटर। गर कर दो ये एहसान ओ मेरी जान, दुआएं देता जाऊंगा, कभी ना दिल्ली आऊंगा। मेरा गधा गधों का लीडर कहता है कि दिल्ली जाकर सब मांगे अपनी कौम की मैं मनवा कर आऊंगा, नहीं तो घास न खाऊंगा। मेरा गधा गधों का लीडर।
आओ बेटी आओ, ये तुम्हारा ही घर है। अरे राम, श्याम, मंगला, देवकी यहाँ आओ। ये देखो कौन आया है।
क्या नई नौकरानी लाई हो माँ?
राम, जबान संभाल। आओ बेटी आओ। बच्चों, ये लक्ष्मी है, तुम्हारे पिताजी के बहुत पुराने स्वर्गवासी दोस्त की बेटी। कुछ दिन हुए इस बेचारे की माँ भी गुजर गई। आज से ये इस घर में तुम्हारे साथ ही रहेगी। गीता, इसे अपने साथ ले जा बेटी।
आओ लक्ष्मी बहन।
बस ये घर तो पूरा अनाथ आश्रम हो गया।
देवकी, शुभ बोला कर मुझसे। लक्ष्मी इस घर में ऐसे रहेगी जैसे तुम सब रहते हो।
देखो लक्ष्मी बहन, देवकी दीदी की बात का बुरा न मानना। बेचारी जब से विधवा हुई है, स्वभाव कुछ चिड़चिड़ा हो गया है। नहीं नहीं, उन्होंने मुझसे थोड़े ही कुछ कहा है। आओ।
क्या भाव है? नहीं नहीं, इस वक्त मत खरीदो जब तक कि भाव। ठहरो, क्या कर रहे हैं? जरूरी काम था। अच्छा भाई, थोड़ी देर बाद फोन करना।
मामा, वक्त पर खाना खाना भी बहुत जरूरी है,
अरे काम नहीं करेंगे तो खाना कहां से खाएंगे?
और अगर खाना नहीं खाओगे तो काम कैसे करोगे?
ये भी ठीक है। सुना, क्या खबर है?
मामा, वो गीता की किताबें लानी है,
हाँ, गीता ने मुझे कुछ लिस्ट तो दी थी किताबों की।
और जाते समय मुझे दे देना, मैं रास्ते में खरीद लूंगा।
अच्छी बात,
सर, ये है वो फाइल। भाई देखते नहीं मामा खाना खा रहे हैं, तुम भी जाओ खाना वाना खाओ, ये काम तो बाद में होते रहेंगे।
अच्छी बात है, जाओ। क्या करा कन्हैया?
हेलो, देखिए सेठ जी खाना खा रहे हैं, बाद में टेलीफोन करना।
तो पगला है
खाना खाओ मामा। मामा, खाना खाने के बाद ये चेक सही कर देना।
तू, हमेशा राम और श्याम के चेक लेकर चला आता है, इतने रुपए की उनको क्या जरूरत है?
जरूरत है मामा, मैं जो कह रहा हूं, बस तुम सही कर देना।
तू तो ऐसा है कि भगवान से भी हुंडी सही करवा लेगा।
मामा, तुम मेरे लिए भगवान से कम हो क्या?
पर उनकी तरफदारी इतनी क्यों करता है?
क्यों ना करूं, मेरे मामा के बेटे जो हैं। और हाँ मामा, अब सुंदर की शादी भी कर डालो।
तो ठीक है कन्हैया, लेकिन सुंदर जरा भड़कीला किस्म का लड़का है, बाहर की चमक दमक को ज्यादा पसंद करता है।
तुम फिक्र ना करो मामा, जब उसकी शादी हो जाएगी ना तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तुम खाना खाओ मामा, मैं तुम्हारे लिए दवा की गोली लाता हूँ।
घटा घन घोर घोर, मोर मचावे शोर, मोरे सजना जा।
रत्ना, तुझे तनख्वाह घटा घंगोल की मिलती है या बर्तन मांजने की? चल जल्दी से बर्तन साफ करके अंदर रख। Be quick.
ए रत्न, न घनघोर घटा छाई हुई है, ना मोर शोर मचा रहे हैं, फिर ये तेरा साजन कहां से आएगा रे?
मैं नौकरी कर्नल साहब की करती हूँ, तुम्हारी नहीं, समझे? तुम यहाँ दूसरों की तरह सिर्फ एक किराएदार हो, तुम्हें मेरे ऊपर रोब जमाने का क्या हक है? मेरा जब जी चाहेगा मैं गाऊंगी।
Colonel R B. Gupta. Colonel R B. Gupta, ये क्या नाम हुआ? जरूर राम बनवास गुप्ता होगा। अजी कुछ भी हो, सुंदर ने मोहब्बत भी की तो एक कर्नल की बेटी के साथ।
कहां गई वो तस्वीर? ये रही, ये रहा तेरा सुंदर। जानती इसके नीचे क्या लिखा हुआ है? सेठ शांति स्वरूप के खजाने का तीसरा अनमोल रतन। अब तू ही बोल, क्या ये रतन तुझ जैसे बर्तन मांजने वाली अनाज से शादी करेगा? अरे पगली, ये तो खिलाड़ी है, तुझसे खेल रहा है।
नहीं नहीं, वो ऐसा नहीं है, वो मुझे कभी धोखा नहीं देगा।
हे रत्तू बहन, तू अभी अनजान है, तुझे इस दुनिया की कोई तमीज नहीं, लेकिन मैं इस दुनिया को भंग की दो पत्तियों के साथ रगड़ के पी चुका हूं। बड़ी कड़वी दुनिया है, इसका पुराना दस्तूर है, जब कभी किसी गरीब की फुलवारी में फूल खिलता है तो उसे तोड़ने के लिए एक अमीर का हाथ होता है। फूल तोड़ा, उसे सूंघा और फेंक दिया, और एक दिन यही हाल तेरा भी होगा।
जब होगा देखा जाएगा, तुम्हें क्या है?
मुझे कोई तकलीफ नहीं है रे, मैं तो तेरी तकलीफ को रो रहा हूं, वो भी सिर्फ इसलिए कि मेरी भी एक सगी बहन थी, बिल्कुल तेरी जैसी। बचपन में अगर मुझे सर्कस का शौक ना होता और मैं घर छोड़ के ना भागा होता तो बजाय आज तेरे मुझे उसकी शादी की चिंता होती।
ले, बच गया तेरी मोहब्बत का बिगुल।
अरे रत्ना,
ये क्या घर के सामने लाके स्कूटर खड़ा कर दिया?
अरे अरे तो क्या हुआ, एक ना एक दिन तो उन्होंने अपने दामाद को देखना ही है, और मुझे भी कभी ना कभी अपने ससुर कर्नल साहब को सल्यूट करना ही पड़ेगा।
कहीं कर्नल साहब ने देख लिया तो? तुम नहीं जानते कर्नल साहब।
अरे मैं सब जानता हूँ, कोई बाप चाहे कर्नल हो या भड़भुंजा, वो ये नहीं चाहता कि शादी से पहले उसकी लड़की किसी के साथ खुल्लम खुल्ला घूमे। तुम जल्दी से स्कूटर पे बैठ जाओ, नहीं तो कोर्ट मार्शल हो जाएगा। आओ बैठो।
अच्छा, तो ये मजनू की औलाद रत्ना को कर्नल साहब की बेटी समझ रहा है। मैं भी समझ लूंगा इसे।
बैठो बैठो बैठो।
क्या बात है बेटे,
मम्मी, मैंने फैसला कर लिया।
हमने भी एक फैसला किया तुम्हारी शादी का।
काहे का? ओ mummy, so sweet mummy. Mummy मैं भी यही कहने वाला था कि अब तुम्हें मेरी शादी कर देनी चाहिए, लेकिन कमाल है, माँ बेटे के ख्यालात तो रेलवे लाइन की तरह साथ साथ चलते हैं।
माँ बेटे जो ठहरे।
ओ स्वीट मम्मी।
सुंदर बेटे, मैंने तुम्हारी शादी एक सुंदर लड़की से पक्की कर दी।
मम्मी, तुम्हारा नन्ना मुन्ना सुंदर तो सिर्फ सुंदरता के लिए पैदा हुआ है। सच मानो लड़की सुंदरता की मूर्ति है, मूर्ति। हाँ।
कुछ भी हो, लड़की गरीब सही लेकिन है महालक्ष्मी, नाम भी लक्ष्मी है।
Hold on, hold on mummy, तुम किस कन्या की बात कर रही हो?
तुम्हारे पिता के दोस्त की बेटी लक्ष्मी की, जो हमारे घर में रहती है। और किसकी?
ब्लंडर, ग्रेट ब्लंडर मम्मी, मैं तो रिटायर्ड आर्मी कर्नल की इकलौती अनोखी बेटी रत्ना की बात कर रहा हूं।
क्या बक रहा है?
मैं ठीक कह रहा हूं।
सुन, लक्ष्मी शरीफ खानदान की है, हमारी जानी पहचानी है, और अब उस बेचारे का इस दुनिया में हमारे सिवा कोई नहीं।
ओहो, तो क्या आज दुनिया भर के अनाथों के लिए मैं ही पैदा हुआ हूं? मैं ये शादी हरगिज नहीं करूंगा।
सुंदर, कभी ठंडे दिल से भी सोचा कर। लक्ष्मी के माँ को उसके अंत समय में मैंने वचन दिया था, लक्ष्मी की शादी मैं अपनी बेटी की तरह करूंगी। अब अगर उसे अपनी बहू न बनाया तो मेरा वचन कैसा पूरा होगा?
ओ मम्मी, तुमने तो एक मरे हुए इंसान को वचन दिया है, लेकिन मैंने तो एक जीती जागती 100% बोलती चलती लड़की को वचन दिया है। वो लड़की भी एक अच्छे खानदान की है। मैं उस लड़की को दिया हुआ वचन कभी नहीं तोड़ूंगा।
सुंदर, हे सुंदर, अपनी अकल को घास चरने छोड़ आए हो।
तुम चुप रहो कन्हैया दादा, I am in love.
छी, एक लड़की की मोहब्बत माँ बाप के प्यार से बड़ी हो गई। जब मामी ने कह दिया कि उसने तुम्हारे लिए लड़की देख ली है तो तुम्हें चूचना करने का हक ही क्या है? लड़की चाहे लूली हो, लंगड़ी हो, गूंगी हो, बहरी हो, तुम्हें शादी मामी की मर्जी से करनी होगी, समझे?
कन्हैया बेटे, समझा इस मूर्ख को।
ये मुझे क्या समझाएंगे? What does he know about love? तुमने कभी मोहब्बत की है?
हाँ हाँ, बहुत की है।
किससे?
अपने मामा से, अपनी मामी से, तुम सबसे, इस सारे घर से। खबरदार जो मामी का हुक्म टाला तो।
सुंदर, क्या तेरा ये आखिरी फैसला है? तू अपने माँ के वचन की लाज नहीं रखेगा?
मामी तुम पागल हो गई हो, अपने बेटे के सामने झुककर उसे भीख मांग रही हो। तुमने इसे जन्म दिया है, मारो दो थप्पड़ इसके मुंह पर और इसका कान पकड़कर मंडप में बैठाओ और इसकी शादी कर दो।
हाँ हाँ, मैं मंडप में बैठूंगा, शादी भी करूंगा, लेकिन लक्ष्मी से नहीं, आप लव रत्ना के साथ। Good bye.
ए, ए, ए प्यार के लट्टू।
सुंदर, सुंदर कुछ मेरे भी तो सुनो।
क्या सुनाओगे उस बेवकूफ को, जाने दो उसे।
सुन लिया आपने,
हाँ, हम तो पहले से जानते थे लड़का काबू से बाहर हो रहा है।
अब आप ही बताइए क्या इलाज करूं इसका?
इसका कोई इलाज नहीं पार्वती, वो तो फैसला कर ही चुका है। और फिर उसे क्या दोष दें, दोष हमारा ही है। उससे बगैर पूछे लक्ष्मी की माँ को वचन दे दिया।
मुझसे भूल हो गई, लेकिन मेरी इच्छा थी कि लक्ष्मी इस घर में बहू बनकर रहे। लक्ष्मी की माँ की आत्मा क्या कहेगी?
यही तो हम भी सोच रहे हैं। लक्ष्मी के पिता का हम पर बहुत बड़ा एहसान है। हम भी चाहते थे लक्ष्मी इस घर की बहू बनकर रहे, लेकिन अब सोचना पड़ेगा लक्ष्मी के लिए क्या किया जाए।
मामी आओ बैठो बैठो बैठो। तुमने लक्ष्मी की माँ को वचन दिया है ना?
हाँ।
और तुम चाहती हो कि लक्ष्मी इस घर की बहू बनकर रहे, तो फिर फिक्र क्यों करती हो? लक्ष्मी इस घर की बहू बनकर रहेगी।
कैसे? एक सुंदर ही तो मेरा कुंवारा बेटा है।
उसकी बात छोड़ो, लक्ष्मी की शादी मुझसे कर दो।
ये तो क्या कह रहा है?
क्यों, क्या मैं तुम्हारा बेटा नहीं हूं?
कन्हैया, शादी गुड़िया का खेल नहीं, इतनी बड़ी जिम्मेदारी तो उठाएगा कैसे?
<laughs> क्यों डराते हो मामा? इस सारे घर में कौन अपने पांव पर खड़ा है? सभी को तुम ही तो संभालते हो। जहां जिंदगी भर मुझे संभाला है, वहां मेरी बीवी को भी संभाल लेना। संभालोगे ना?
हाँ क्यों नहीं, जरूर संभालेंगे।
<laughs> ठीक है ठीक है मामी, बस हो गया फैसला। आप तो खुश हो ना? बस शादी का दिन और मुहूर्त का समय मुझे बता देना। हाँ
क्या ख्याल है आपका?
इसमें क्या बुराई है? हमारा ख्याल है जो हुआ अच्छा ही हुआ।
रत्ना, ये माँ बाप तो बच्चों की शादी में यूं दखल देते हैं जैसे बच्चों ने उनकी शादी में दखल दिया हो। लेकिन वो कब तक अड़े रहेंगे, मैं उन्हें मना लूंगा। लेकिन रत्ना, जो वक्त हमारे पास शादी तक है, हम उसे क्यों जाया करें? आओ।
नहीं नहीं, पहले शादी।
फिर वही खटराग, क्या करें क्या करें, ये दुखी मनुआ क्या करें?
बेटा, मैं तुझे बताता हूँ क्या करना चाहिए।
ये वर्दी।
ओफो, तुम चुप रहो बेटी, एग्जामिनर आ गया है।
हाँ हाँ कर्नल साहब।
ओफो, तुम मुझे पिताजी कहो, मैं कर्नल साहब इसके लिए। कर्नल, अबे साहब कहाँ है?
कर्नल साहब।
क्यों बे अलल टप्पू, मेरी बेटी को शादी के सब्ज खेत दिखाकर उसके बालापन के भोलेपन से फायदा उठाना चाहता है?
नहीं नहीं,
लड़की से हटके।
हट गया। कर्नल साहब, रत्ना के पिताजी, दूसर साहब, मैंने सोचा था जब सेरा बांध के आपके घर आऊंगा तब आपके दर्शन होंगे, लेकिन आप तो खुद ही साक्षात पधार गए।
संस्कृत बोलकर मुझ पर रोब डालना चाहते हो? मैं आजकल के आवारा नौजवानों को अच्छी तरह से जानता हूँ, जो बंदरों की तरह दीवारें फान फान कर दूसरों के झाड़ों से अमरूद तोड़ते हैं। एक बात कान खोलकर सुन लो, तुमसे पहले भी दो नौजवानों ने मेरी बेटी को बहकाने की कोशिश की थी।
रत्ना, मुझसे पहले भी दो थे।
दो नहीं ढाई, हट जाओ रत्ना। एक का नाम था सोहनलाल, जिसकी पीठ पर मैंने 16 हंटर मारे थे।
माँ,
दूसरे का नाम था बनारसी लाल, उसकी पीठ पर मैंने 20 हंटर मारे थे।
बाप रे जी, सुंदर लाल।
तुम कौन से लाल हो मेरे लाल? सुंदर लाल तो 100 हंटर मैं 100 बार मारूंगा। उतार दे कपड़े।
पार्डन पार्डन कर्नल साहब, बचपन में इस पीठ पर माँ बादाम रोगन लगाती थी।
कोई बात नहीं, मैं करवा तेल लगा दूंगा।
वो तो ठीक है कर्नल साहब, लेकिन मैं चाहता हूँ इस भरी जवानी में मेरी पीठ पर आपकी बेटी के कोमल हाथ लगे, ये हंटर नहीं।
ओह, उठो उठो मेरे लाल, उठो। मुझे तुम्हारी जवानी पर रहम आ रहा है, लेकिन मैं भी मजबूर हूँ। एक तरफ ये हंटर है, दूसरी तरफ रत्ना से फौरन शादी।
शादी के लिए तो ये बच्चा हरदम तैयार है, लेकिन मेरे माँ बाप इस शादी में शरीक नहीं हो।
इयं नार्यु प्रसूते राजा नामवन्ति वा आयुष्मांसो मे क्षीरे जातयो मम स्वाहा।
हे भगवान, क्या ये करोड़पति के लड़के की शादी है? ना बाजा है, ना शहनाई है, ना मेहमान।
अबे अकल के कच्चे, एक तो तू शादी अपने बाप से छुप के कर रहा है, ऊपर से तू उसका ढंढोरा भी पीटना चाहता है। अबे ठीक तरह से गला साफ कर ले और अच्छी तरह से शादी का मंत्र बोल। जब तेरी शादी हो जाएगी तो उसका रिसेप्शन ताजमहल में देंगे।
ताजमहल? मुंबई वाला ताजमहल या आगरे वाला?
अबे जुग्राफिया छोड़ और शादी में ध्यान लगा। बढ़िया पंडित शुरू हो जाओ।
कनक कुंडल मंडित गंडया देश निवेशित वीणया अमर राजा पुरेश्वर
अब आप पति पत्नी हैं, जाइए अपने पिता का आशीर्वाद लीजिए।
मेरे ससुर कर्नल साहब कहाँ हैं?
तुम्हारे ससुर कर्नल साहब वहां है, लटका है झाड़ पे छैल छबीला, पहना जब टाइट था अब है वो ढीला।
तो फिर आप क्या चीज है?
मैं एक शुद्ध वनस्पति इंसान हूं, मेरा मतलब रत्ना का धर्म भाई।
ओह,
कहिए, आपको साले साहब से मिलकर खुशी हुई?
बहुत खुशी हुई साले साहब, साले साहब। लेकिन रत्ना का बाप कौन है?
आपको यह जानकर दुख होगा कि रत्ना के माँ बाप रत्ना के पैदा होने से पहले चल बसे।
जी?
मेरा मतलब रत्ना के पैदा होने के 10 दिन बाद चल बसे।
ओह,
और आपको यह जानकर खुशी होगी कि रत्ना कर्नल साहब की बेटी नहीं, मुंडीदार, बल्कि कर्नल साहब के घर में बर्तन मांजने का शुभ काम करती है।
क्या मिल गई, मिल गई, माँ बाप के बरखिलाफ चलने की सजा मिल गई।
अबे क्या मिल गई?
तो क्या अब आप मुझसे प्यार नहीं करते सिर्फ इसलिए कि मैं कर्नल साहब की नौकरानी हूँ?
मिसेस सुंदरलाल, रत्ना, मेरी मोहब्बत का मजाक मत उड़ाओ।
उधर उधर
मैंने प्यार तुमसे किया है, कोई कर्नल साहब की वर्दी से नहीं। लेकिन मुझे दुख इस बात का है कि मुझे धोखा दिया।
घंटा धोखे के साथ धोखी भी दी गई, मेरा मतलब लड़की भी दी गई। अब तुम जल्दी से मेरे साथ चलो और अपने असली पिता के भी आशीर्वाद ले लो।
नहीं, बाप के जूते खाने से पहले मैं जरा हनीमून का कुछ दिन मजा लेना चाहता हूँ।
ये क्या करता है, क्या करता है?
मैंने दार्जिलिंग की 2 टिकटें भी बुक करवाई हैं।
कोई बात नहीं, दोनों टिकटें वापस कर दो और दार्जिलिंग से 2 डब्बे चाय के मंगवा लो, लेकिन इस वक्त मेरे साथ चलो क्योंकि शुभ घड़ियाल है। मार!
देखा पार्वती कैसी जच रही है जोड़ी है, तुम्हारा आशीर्वाद है, सुखी रहो। <laughs>
डैडी, डैड, मुझे भी आशीर्वाद दीजिए।
अरे सुंदर, आज घर में शादी और सुबह से तू गायब है, ये सेरा कैसा?
<laughs> ये शादी का सहरा है माय बाप।
अरे शादी क्या बक रहा है ये?
माय बाप, नहीं मैं बकरा हूं नहीं बकरी, मैं तो अर्ज कर रहा हूं। ये रही आपकी बहू और ये रहा आपका बेटा। अभी अभी इन दोनों की बड़ी धूमधाम से शादी हुई।
धूम?
धूम नहीं तो धाम थे यार।
क्या ये सच है? अरे मुंह से तो बोल कुछ।
माय बाप, नई नई शादी हुई ना, इसलिए मुंडी नीचे शर्मा रहा है।
तुम बीच में कुछ मत बोलो। सुंदर, क्या यह सच है कि तुमने माँ बाप की मर्जी के बगैर शादी कर ली?
अरे नहीं नहीं नहीं, नहीं माय बाप, इसने नहीं की, हमने जबरदस्ती करवाई।
अरे तुम बार बार बीच में बोलने वाले होते कौन हो? क्या तुम लड़की के बाप हो?
<laughs> मैं किसी का बाप क्या बनूंगा, मुझे तो अपने बाप का मालूम नहीं, न जात का पता है न बाप का पता। सेठ जी, ये मेरी मुंह बोली बहन है। वैसे मेरी एक अपनी सगी बहन भी थी, न जाने अब वो बेचारी कहां होगी। खैर छोड़िए इस किस्से को। इस ट्रू स्टोरी की बिगनिंग ये है कि आपका चिरंजीव बेटा मेरी मुंह बोली बहन रत्ना के थोबड़े पे फिदा हो गया था, और इससे पहले कि पुलिस इन्हें किसी पार्क या बागीचे में नाजायज मोहब्बत करने के जुर्म में गिरफ्तार कर ले, मैंने धर्म अनुसार इन दोनों की शादी करवा दी और इन दोनों को पति पत्नी का लाइसेंस दिलवा दिया। और जनाब, अब मुझे आप पर पूरा यकीन है कि आप अपनी बहू, मेरा मतलब अपनी बहू और अपने बेटे को जरूर स्वीकार करेंगे।
तुम होते कौन हो हमें समझाने वाले? निकल जाओ यहाँ से।
अब जाता हूं मैं बाप, जाता हूं। मैं कहां यहां रहने के लिए आया हूं, आप जानिए ये आपकी औलाद।
लानत है ऐसी औलाद पर। मुंह क्या देख रहा है? निकल जा यहाँ से, निकल जा।
ये क्या मामा, आज मेरी शादी हुई है और आज ही तुम सुंदर को घर से निकाल रहे हो?
तो इसकी कमीनी हरकत पर इसे प्यार करूं, इसे गले से लगा लूं?
तुम तो जानते ही हो मामा, शादी ब्याह संजोग की बात होती है।
तू अपनी माथा हट जा यहां से।
ठीक है, निकाल दो इन दोनों को घर से। उम्र भर दुनिया वाले मुझे और लक्ष्मी को कोसते रहेंगे, इसलिए कि हमारी शादी होते ही तुमने घर के बेटे को वनवास दे दिया।
और तुझे और लक्ष्मी को क्यों? अरे तेरी शादी हम लोगों की मर्जी से हुई है।
कुछ भी हो, मुझे नहीं चाहिए ऐसी शादी, नहीं चाहिए।
कन्हैया, कन्हैया, ये क्या अपशकुन कर रहा है?
शादी से क्या फायदा? तुम मामा कौन से शगुन की बात कर रहे हैं?
देखिए अब आप ही शांत हो जाइए। बेटा मूर्ख हो या सयाना, उसकी हर बात पर माँ बाप को ही पर्दा डालना पड़ेगा।
वो तो समझा, लेकिन
मामा अब तो मान जाओ, देखो मामी भी कह रही है। मुंह क्या देखते हो, पाँव छुओ मामा के जल्दी।
अरे उठो उठो, बस बस उठो।
ये बात हुई ना मामा, बोलो मेरे मामा की
जय। अरे वाह यार, तुम तो बड़े धांसू आदमी हो। Never in the history of शादी बिफोर। छा गए पापे, तुमको भी शादी मुबारक हो। बहन, बड़ा अच्छा पति मिला है तुमको। अच्छा भाई, हम चले फटक के चावल तुम्हारी शादी और निकाह के।
लक्ष्मी,
ये क्या माँ जी?
कुछ जेवर है।
माँ जी, मुझे मेरा सबसे बड़ा जेवर तो आपने ढूंढ कर दे दिया। मुझे इन सोने चांदी के जेवरों की क्या जरूरत थी?
बेटी, जब मेरी शादी हुई थी तब विदाईगी के वक्त माँ ने मुझे ये दिए थे, और आज एक माँ फिर अपनी बेटी को ये जेवर दे रही है। ले ले बेटी, ले। तू सिर्फ कन्हैया की पत्नी नहीं, मेरी बेटी, मेरी बहू, सब कुछ है। तू इस घर की शोभा बन, ये घर तेरी शोभा बने।
मंगला भाभी, ओ मंगला भाभी, सरिता भाभी, अरे यहाँ आओ, जल्दी आओ।
क्या बात है दीदी?
अरे मैं तो इस घर में राम नाम जपने के लिए पैदा हुई हूँ, अब तो तुम दोनों को भी जपना पड़ेगा। आखिर बात क्या है? अभी अभी तुम्हारी सास ने अपने सारे जेवर लक्ष्मी को दे दिए। सच? हाँ, और सुनो,
हमने करमचंद से कुछ रुपए उधार मांगे थे, वो उसने भिजवा दिए।
जी नहीं, वो लोग कोई जायदाद गिरवी रखना चाहते हैं।
जायदाद ये करमचंद खुद कह रहा है।
उसका वकील कह रहा है कि इतनी भारी रकम बिना किसी सिक्योरिटी के देने में रिस्क है।
कोई बात नहीं, ये मकान गिरवी रख दो।
मामा।
अरे चुप रहे तुम। नहीं भाई, ये मकान गिरवी रख दो और हम कल स्टैम्प पेपर दस्तखत कर देते हैं, समझ गए? अच्छी बात है, रख दे सर। हाँ भाई, हाँ हाँ, सुनो भाई, ये हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा जुआ है। पायनियर रबर के शेयर हमें किसी हालत में खरीद नहीं है। हर रुपए की कमी है तो शिमला और मसूरी के दोनों मकान बेच दो। अरे छोड़ यार, क्या गड़बड़ कर रहा तुम्हें? नहीं भाई सुनो, शिमला मकान के दोनों मकान बेच दो या गिरवी रख दो, समझ गए? अच्छी बात। अरे क्या गड़बड़ शड़बड़ खेचातानी कर रहा तू?
तुम भी कमा लो मामा, सारे मकान बेच देंगे तो रहेंगे कहां पे?
अरे बुद्धू, ये मकान तो हम कई बार गिरवी रख चुके, कई बार छुड़ा चुके हैं। ये शेयर मार्केट का बिजनेस है, तेरे दिमाग में घुसेगा नहीं।
नहीं घुसेगा। मामा एक बात पूछूं?
जल्दी पूछ।
भगवान ने तुम्हें उम्र भर खाने के लिए इतना कुछ दे रखा है, फिर तुम्हें दिन रात जानमारी करने की क्या पड़ी है?
अरे शेयर मार्केट अपने हाथ में आ जाए तो सीमेंट कॉर्पोरेशन के सारे शेयर्स हम अपनी कीमत पर खरीदेंगे।
उसके बाद क्या होगा?
उसके बाद सीमेंट की मोनोपोली होगी, करोड़ों का बिजनेस होगा।
उसके बाद?
उसके बाद अपना बैंक खोलेंगे, बाजार से रिपोर्ट आने की जरूरत नहीं होगी।
उसके बाद?
उसके क्या उसके बाद उसके बाद लगा रखा? अरे उसके बाद तेरे साथ, दूसरे बच्चों के साथ, अपने पोता पोतियों के साथ जिंदगी के आखिरी दिन आराम से गुजार देंगे।
और वो आराम तुम अब क्यों नहीं करते हो? अब तुम्हें क्या तकलीफ है?
अरे कन्हैया, ये एक दौलत पैदा करने की लगन होती है और लगन वाला आदमी कभी चुपचाप नहीं बैठ सकता।
मामा, जिसे तुम लगन कहते हो, मैं तो उसे बीमारी कहूंगा, बीमारी। ये देखो अपनी हालत तो देखो मामा, ज्यादा से ज्यादा आदमी रुई या रबर के तकिए पर सो सकता है, चांदी के तकिए पर नहीं। छोड़ो ये दिन रात के ट्रन ट्रन ट्रन, भगवान ने जो कुछ दिया है खाओ पियो आराम करो।
कन्हैया, तेरे भोलेपन में कभी कभी अकल की झलक नजर आती है, तो ठीक ही कहता है, लेकिन
क्या ठीक कहता है, ये तो है ही मूर्ख। आप भी इसके बातों में आ गए।
पर हुआ क्या जी?
वहां लक्ष्मी अकेली बैठी है
अरे हाँ हाँ, हम तो भूल ही गए, आज तेरी शादी हुई। अरे तू जा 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 जा।
लेकिन कहाँ?
कहाँ?
कोने वाले कमरे में।
कोने वाले कमरे में
लक्ष्मी तुझसे अकेले में बात करना चाहती।
लक्ष्मी तुझसे अकेले में बात करना चाहती है।
जी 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 मामा, कैसा जमाना आ गया है, कितनी बेशर्म लड़की है। आज ही शादी हुई है और आज ही मुझसे अकेले में बात करना चाहती है।
सुन रही हो?
मामी, उसे जाके कह दो आराम से सो जाए, बात कल सवेरे भी हो सकती है। हाँ
अरे ऊँट का ऊँट ही रहा तू।
बुद्धू कहीं का, आप ही कुछ समझाइए ना इसे।
अरे हम क्या समझाए, तुम इसे अड्डे लगा सकते हो।
कन्हैया चल उठ,
<laughs> देखो ना मामा, जबरदस्ती करती है मामी।
अरे ठीक है तो करती जा।
चल।
अरे ऊँट,
अच्छी बात है, उठो।
हम क्यों उठे?
मैं कहता हूं उठो।
अरे हमें कहाँ अपने साथ लिए जा रहा?
ओहो मामा, तुम हमेशा जिद करते हो, बात नहीं मानते, उठो।
क्या है तेरी कमीज?
हाँ हाँ मेरी कमीज, यही तो कह रहा था मैं। हाँ
देखा पार्वती, कमीज रखने के लिए भी इसे मामा का सराहना चाहिए। Good boy.
चाचा चाचा, उस धक धक का क्या हुआ?
धक धक,
हाँ, वो राक्षस धक धक का।
अच्छा वो अपनी कल की कहानी वाला धक धक।
हाँ चाचा, वो कहानी पूरी सुनाओ।
अच्छी बात है, अच्छी बात है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
ओहो, अरे क्या शोर मचा रखा है?
कुछ नहीं मामी, अंटू शंटू को कहानी सुना रहा था।
आज क्या बच्चों को कहानी सुनाने का दिन है?
तो क्या आज बूढ़ों को कहानी सुनाने का दिन है? आओ मामी तुम भी बैठ जाओ।
आज तो मुझसे जरूर मार खाएगा।
मार खाएगा मार खाएगा, जैसे मैं अभी तक बच्चा हूं। जानती नहीं मेरी शादी हो चुकी है।
अरे इसीलिए कह रही हूं वहां जा, अंदर, वहां तेरा कोई इंतजार कर रहा है।
कहां? मामी,
अच्छा तो ऐसे नहीं मानेगा ना? चल उठ उठ उठ, चल अंदर।
मामी, मामी, मेरी बात तो सुनो मामी। अरे अरे ये क्या करती है? लक्ष्मी, हे लक्ष्मी, तू जानती है बहुत सुंदर है तू। मेरी तरफ देख।
<laughs> बिल्कुल जापानी गुड़िया की तरह, एक पल गर्दन इधर की फिर मोड़ ली। नाराज है मुझसे? हाँ हाँ, मैं जानता हूं, जरूर होगी। तू सोचती थी तेरी शादी मेरे मामा के लड़के सुंदर से होगी, और होगी इस बुद्धू के साथ। अगर मैं भी तेरी जगह होता तो मुझे भी बुरा लगता। लक्ष्मी, हे लक्ष्मी, ये क्या, तू रो रही है? मुझसे कोई भूल हुई क्या?
एक विनती है,
वो क्या होती है?
देखिए, मैंने दुनिया में अपने लिए कभी किसी को नहीं सोचा था। जो मेरा भगवान था वो मुझे मिल गया है। आप ही मेरे भगवान हैं।
देख लक्ष्मी, मैं तेरा भगवान नहीं हूं, मैं तेरा पति हूं। इस दुनिया में हमारे भगवान हमारे मामा और मामी हैं। और हां, इस घर में कभी कोई ऐसी बात ना करना जिससे हमारे भगवान का दिल दुखी हो। अगर ऐसा कर सकेगी तो मैं तुझसे बहुत खुश हूंगा, वरना याद रख मैं बड़ा उल्टा आदमी हूं, ना जाने क्या से क्या कर बैठूं। हो सकता है तुझसे उम्र भर बात भी ना करूं। हाँ अच्छा बोल, अब तो नाराज नहीं है ना?
नाराज और आपसे
अगर है तो कह दे, दिल में कुछ मत छुपा, मुझे सच्ची बात बहुत अच्छी लगती है।
मैं इस घर में क्या बनकर रहूंगी ये तो वक्त ही बताएगा। इस वक्त सिर्फ इतना कह सकती हूँ कि मेरा बर्ताव देखकर एक दिन आप खुद कहेंगे कि इस संसार में लक्ष्मी जैसी कोई नहीं।
ओए होए होए होए, क्या कहने हैं, क्या कहने हैं। <laughs> लक्ष्मी एक बात बोलूं? बैठ बैठ, मुझे अच्छा नहीं लगता कि मेरी बीवी हर वक्त खड़ी रहे। चल बैठ। <laughs> अब तू बातें कर और मैं सुनता हूं।
मैं क्या कहूँ,
<laughs> कुछ भी उल्टी सीधी बातें। <laughs> लक्ष्मी,
आप ही कुछ कहिए, मैं सुनूंगी।
मैं अच्छी बात है। देख लक्ष्मी, गुस्सा नहीं करना, मैं बड़ा सच्चा आदमी हूं। हाँ, एक दफा का जिक्र है, मामा की चप्पल टूट गई और उन्होंने नई चप्पल लाने के लिए मुझे दुकान पर भेजा। <laughs> मामा की चप्पल हमेशा मैं ही लाता हूं। जब मैं दुकान पर पहुंचा तो वहां बड़ी भीड़ थी और मुझे बड़ी जल्दी थी। अचानक मेरा कंधा एक लड़की के कंधे से छू गया। लक्ष्मी, सर्दियों के दिन थे, राम कसम ऐसा पसीना छूटा, ऐसा पसीना छूटा, जी चाहता था चुल्लू भर पानी में डूब मरूं। मैं तो डर के मारे वहां से ऐसा भागा, ऐसा भागा, सीधा घर में आके दम लिया।
क्यों उस बेचारी लड़की का दिल तोड़ दिया?
वो भी कोई लड़की थी? लड़की तो ये है, लंबे लंबे बाल, फूलों से गुंधे हुए, झुकी झुकी आंखों में लाज शर्म, हाथ इतने कोमल कि उंगली फिसल। ओ।
पार्वती, पार्वती, तुम्हारी पूजा स्वीकार हो गई। भगवान ने तुम्हारे दिल की बात सुन ली।
क्या हुआ?
पहले बताओ तुम भगवान से क्या मांग रही थी?
मुझे क्या कमी है, बच्चों की सुख शांति और गीता के लिए अच्छे वर के लिए प्रार्थना कर रही हूँ।
बस यही तो मैं कहने आया था। रमेश के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है?
करमचंद का लड़का
हाँ हाँ, अभी अभी विलायत से लौटा है और करमचंद ने हाथ जोड़कर गीता का हाथ रमेश के लिए मांगा है। <laughs> क्यों?
अच्छा तो है, खानदान जाना पहचाना है, लड़का पढ़ा लिखा है, सुंदर है।
बस हैसियत में हमसे जरा कम है, लेकिन क्या हुआ, लोग बड़े शरीफ हैं। क्या राय है तुम्हारी?
मुझे तो रिश्ता पसंद है।
बस तो दोनों को चाय पर बुला लेते आज शाम को। एक नजर लड़की और लड़का एक दूसरे को देख लें।
अच्छा, मैं स्वागत की तैयारी कर।
बैठो करमचंद, बैठो।
जल्दी चाय लाओ, जल्दी।
लो करमचंद। अरे तुम लोगों ने शुरू कर दिया। बेटा रमेश तुम भी शुरू करो, शर्मा क्यों रहे हो?
ठीक है जी, ठीक है जी।
करमचंद तुम भी शुरू करो भाई।
सेठ जी सारी उम्र आप ही तो खाया है।
अरे भाई, अरे कन्हैया क्या कर रहा है?
मामा, लड़का एकदम वैलायती लगता है और
हाँ तो ठीक ही तो है, तुझे पसंद है ना?
बहुत पसंद है मामा।
अच्छा तो अब मामी से क्या कि गीता को ले आए।
अच्छा मामा, गीता, ए गीता नंबर 1 है लड़का, मैंने तो पास कर दिया, आ तू भी देख ले।
चुप ही कीजिए।
आओ बेटी, उठो श्याम, नमस्ते करो।
जीती रहो बेटी, जीती रहो।
ये है रमेश। क्यों करमचंद?
बस सेठ जी, गीता हमारी हो गई, मुबारक हो आप।
अरे वो तो ठीक है भाई, पहले रमेश से तो पूछो उसे पसंद है कि नहीं।
अजी रमेश से पूछने की क्या जरूरत है, जब लड़की मुझे पसंद है तो रमेश को भी पसंद है।
तो फिर तुम्हें भी मुबारक हो।
मैनेजर का फोन है, कहते कोई जरूरी काम है।
ये फेंक दे सर जी। क्या बात है जयचंद, क्या 20 लाख का फायदा है? नहीं नहीं नहीं, इस पर बेचने कोई सवाल पैदा ही नहीं होता। इसका तो हमें पहले से अंदाजा था कि शेयर की कीमत बढ़ेगी। अरे भाई हमारा मकसद 20-40 लाख के मुनाफे से नहीं है, हमारी स्कीम कुछ और है। हाँ तुम खरीदते जाओ, फिक्र न करो। अच्छी बात भाई, माफ करना करमचंद, घरेलू बातों में कारोबार की बात आ गई। ऐसे तो 20-40 लाख का मुनाफा होता ही रहता है।
<laughs> कोई बात नहीं सेठ जी, कोई बात नहीं।
सिगरेट ला,
मेरे लिए क्या हुक्म है?
जैसा तुमको हो।
मैं तो चाहता हूं कि शादी इसी महीने में हो जानी चाहिए। 5, 15 और 20 तारीख का मुहूर्त भी निकलता है।
भाई मेरा ख्याल है वक्त बहुत कम है, हमारी बेटी की शादी, हमें भी तो वक्त मिलनी चाहिए।
सेठ जी मेरा ख्याल है शुभ काम जितनी जल्दी हो जाए उतना ही अच्छा है। आप हुक्म दें तो 20 तारीख के इनविटेशन कार्ड छपवा लूं।
अच्छी बात है, जैसी तुम्हारी मर्जी।
बहुत बहुत शुक्रिया, अब मुझे इजाजत दीजिए।
अच्छी बात है।
ठहरिए, मैं पहले लड़के का मुंह तो मीठा करा दूं।
हाँ।
आएगा आएगा एक छैल छबीला आएगा, आएगा आएगा एक छैल छबीला आएगा। एक दिन जो मेरी छोटी सी गुड़िया को ले जाएगा, आएगा आएगा एक छैल छबीला आएगा। भूल जब बचपन की रंग रलियां आए दिन शर्माने के, भूल जब बचपन की रंग रलियां आए दिन शर्माने के, छोड़ के रोती संग सहेली साजन के घर जाने के, चाहे घबराए चाहे मुखड़ा छुपाए आने वाला तो आएगा, आएगा आएगा एक छैल छबीला आएगा, आएगा आएगा एक छैल छबीला आएगा। लाख छुपा ले हमसे लेकिन चाल तेरी ये कहती है, लाख छुपा ले हमसे लेकिन चाल तेरी ये कहती है, सूरत एक अलबेले की तेरी अखियों में रहती है, कैसी बल खाए यही आस लगाए कब आने वाला आएगा, आएगा आएगा एक छैल छबीला आएगा, आएगा आएगा एक छैल छबीला आएगा। हा हा हा। दो दिन का अब तेरा बसेरा बाबुल के इस आंगन में, दो दिन का अब तेरा बसेरा बाबुल के इस आंगन में, कैसा होगा देश पिया का जागी है चिंता मन में। चैन न आए यही सोच सताए, अब आने वाला आएगा, आएगा आएगा, एक छैल छबीला आएगा, आएगा आएगा, एक छैल छबीला आएगा। एक दिन जो मेरी छोटी सी गुड़िया को ले जाएगा, आएगा आएगा, एक छैल छबीला आएगा, आएगा आएगा, एक छैल छबीला आएगा, आएगा आएगा, एक छैल छबीला आएगा, आएगा आएगा, एक छैल छबीला आएगा।
राम, हाँ जी, 20 को गीता की शादी है, 19 से 25 तक ताजमहल होटल के जितने कमरे हो सके बुक कर लो।
ठीक है पिताजी।
मेहमानों की इस बात की शिकायत नहीं होनी चाहिए।
नहीं होगी।
और हमारे पास कितनी गाड़ियां हैं?
10 गाड़ियां हैं।
डैडी, 4 ब्यूक है, 2
ठीक है ठीक है ठीक है। कम से कम और 50 डिलक्स कारों का भी इंतजाम होना चाहिए।
मामा, गरीबों को खाना खिलाना नहीं भूलना।
वो भी याद है, शहर के तमाम गरीबों को भरपेट खिलाएंगे ताकि वो हमारी बच्ची का सुख और उसकी लंबी उम्र के लिए दुआएं मांगे।
लेकिन पिताजी, इस शहर में तो हजारों गरीब लोग हैं।
तो क्या मतलब खाना कम पड़ जाएगा?
ये बात नहीं है डैडी, मतलब ये इतने लोगों का इंतजाम करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा।
क्या बात करते हो, क्या मुश्किल हो जाएगा? अगर भगवान इतने लाखों करोड़ों आदमी को खाना खिला सकते हैं तो क्या मेरे मामा हजारों गरीबों को खाना नहीं खिला सकते?
ठीक है कि नहीं यार, जब भगवान ने हमें इतना कुछ दे रखा है तो क्या ये हमारा फर्ज नहीं कि अपनी हैसियत के मुताबिक दान धर्म करे या गरीबों की मदद करे?
ये बात हुई ना, नहीं तो भगवान नाराज हो जाएंगे। अमीर लोग तो खाते ही रहते हैं।
ले बुझा दे। अब ये तय करना है कि रिसेप्शन कहाँ दिया जाए, ताजमहल होटल या विलिंगडन क्लब?
सर आपका टेलीफोन।
तुम सुन लो, टर्फ क्लब कैसा रहेगा?
सर दिल्ली से टंकाल है, लाला जगन्नाथ का।
पर लाला का ट्रंक कॉल इस वक्त क्यों? वो तो 4 बजे करता है। हेलो, हाँ लाला, ये जरा शादी के सिलसिले में जरा उलझा हुआ था। नया बजट? कौन सा नया बजट? अरे हाँ, पर पार्लियामेंट ने नया बजट में क्या पास किया? शेयर मार्केट? ये क्या हिमाकत है लाला, शेयर मार्केट गिर गई और तुमने हमें वक्त पर खबर नहीं की। अरे भाई, अगर हम टेलीफोन पर नहीं मिल सके थे तो तुम्हें टेलीग्राम दे देना था। बंद करो वो टेलीफोन। हमने अपनी जायदाद, पूरी जायदाद गिरवी रखा। अगर तुम हमें जरा पहले खबर दे सकते लाला तो कम से कम अपनी जायदाद तो बचा लेते लाला। हाँ, तुम्हारा कोई कसूर नहीं, लेकिन हम तो तबाह हो गए। हम पर 2 करोड़ का कर्जा पड़ गया ना लाला। मामा, मामा, लाला, मामा,
पिताजी, मामा, पिताजी, क्या हो गया पिताजी? पिताजी, दादा, डॉक्टर को बुला। पिताजी, मालिक, पिताजी, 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 पिताजी,
पिताजी, मामा, मामा,
सब खत्म हो गया बच्चों, सब खत्म हो गया।
पिताजी, अभी कल ही की तो बात है, गीता से मेरी शादी के लिए मन्नतें मांगते थे, पूजा पाठ करवाते थे।
कल तक गीता का बाप एक करोड़पति था, आज वो एक भिखारी है।
पिताजी कुछ तो सोचिए, शादी के इनविटेशन कार्ड तक छप चुके हैं।
रमेश, अगर तुमने हवाई जहाज का टिकट खरीद रखा हो और तुम्हें यह पता चल जाए कि यह हवाई जहाज क्रैश होने वाला है, तो क्या फिर भी तुम उसी हवाई जहाज से सफर करोगे? इतना तो समझ, उसकी लड़की को अगर मैं अपनी बहू बना लूं तो अपने रुपयों के बदले में आज मुझे जो उसका मकान और फैक्ट्रियां मिल रही हैं उनसे हाथ धोना पड़ेगा। इसके अलावा उसके संबंधी होने के नाते मुझे अपनी इज्जत बचाने के लिए उसके दूसरे कर्जे भी चुका देने पड़ेंगे, समझा?
आप इतना जी हार कर क्यों बैठे हैं? हमारे जवान बच्चे हैं, हमें किस बात की फिक्र है?
वो तो ठीक है पार्वती, लेकिन सारी जायदाद सब कुछ बेचकर भी हम अपना कर्जा नहीं चुका सकते। चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है, किसको किसको मुंह दिखाएंगे।
मामा, मामा, लाला करमचंद का फोन है।
लाला,
मामा, तुमने तो उस पर बहुत एहसान किए हैं, उसे जरूर कुछ कहना।
हाँ हाँ, हेलो करमचंद, तुमने तो सुना ही होगा किस्मत ने हमारे साथ क्या मजाक किया।
दुनिया में ऊंच नीच तो होती रहती है। शांति स्वरूप,
लड़की क्या कहा पसंद नहीं?
इसलिए वो उससे शादी नहीं करना चाहता।
लेकिन लाला उस दिन तो तुमने कहा था। समझा लाला, हमारा बुरा वक्त इसलिए तुमने आंखें फेर ली, लेकिन मेरी बदकिस्मती की सजा मेरी बेटी को ना दो।
मैं कह जो चुका, मैं मजबूर हूं।
जैसी तुम्हारी मर्जी है। ले,
क्या कह रहे थे लाला जी?
कह रहे थे कि रमेश को गीता पसंद नहीं, तो शादी नहीं होगी।
पिताजी, ये जूस पी लीजिए।
गीता, गीता,
मामा, मामा, तुम गीता की चिंता क्यों करते हो? क्या इस दुनिया में करमचंद का बच्चा ही रह गया है? मैं गीता के लिए उससे भी अच्छा वर ढूंढ के लाऊंगा। तुम घबराते क्यों हो मामा? जब तक मैं जिंदा हूं तुम फिक्र ना करो, फिक्र ना करो। गीता, ये लो, पी जाओ जल्दी से।
मैंने तो ये भी सुना है दीदी कि उन्होंने कर्ज के बदले में ये बंगला भी किसी के हाथ गिरवी रख दिया है।
हाँ?
हाँ।
पिताजी जो करते हैं उन्हें करने दीजिए, मगर आप अपनी एजेंसी संभाल कर रखिए। मेरे पिताजी कलेक्टर हैं, हमेशा यही कहा करते हैं कि सट्टेबाज का क्या भरोसा, आज आसमान पर कल जमीन पर।
कन्हैया, ये लोग आस लगाकर आए हैं, लेकिन इन्हें नहीं मालूम कि आज मैं भी इनकी तरह भिखारी हो गया हूं। चाहिए इन्हें दे दे और इन्हें समझा दे कि भगवान ने मुझे अब इस लायक नहीं रखा कि मैं आइंदा कुछ दे सकूं। अच्छा,
भाइयों, चाचा, आज मेरी मुट्ठी नहीं खुल रही। कन्हैया बाबू, आज हम कुछ लेने नहीं बल्कि जो कुछ हमारे पास है वो देने आए हैं, और वो है हमारी दुआएं। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो अपनी बरकत और रहमत के दरवाजे हमारे सेठ साहब पर फिर से खोल दें। आमीन। चाचा। नहीं कन्हैया बाबू, नहीं, चलो।
महाराज, इस बालक को उस घोड़े का नंबर बताइए जो कि जीतने वाला हो। अच्छा बता दिया भाई।
बता दिया?
हाँ, पहले महाराज को 20 रुपया दक्षिणा दो।
क्या बताया? 20 रुपए?
अच्छा, अपने आप जब 200 रुपया हारते हो तब कुछ नहीं, और 2000 रुपए जीतने के लिए महाराज को 20 रुपया दक्षिणा नहीं दे सकते? अरे तुमको घोड़ा तो क्या कुछ नहीं मिलेगा।
नहीं नहीं महाराज, मैं 20 रुपए देता हूं, मुझे सिर्फ एक घोड़ा बता दीजिए।
रखो 20 रुपया, शाबाश। अब महाराज को प्रणाम करो, झुक के। महाराज दोनों की मुंडी, महाराज शाबाश, उठो। वाह वाह वाह, तुम्हारी सूरत महाराज से कितनी मिलती है। अब एक काम करो, जितने तुम्हारे हाथ में उंगलियां हैं उस नंबर का घोड़ा खेलो।
अच्छा।
और सुनो, किसी को बताना नहीं, उंगली गिनते हुए जाओ।
नहीं महाराज। अच्छा।
जाओ, दिनाची दिन कर खासुना को डूम कर, दिनाची दिन कर खासुना को डूम कर। महाराज के चरण छुओ।
जय हो महाराज की जय हो।
उठो भक्त, महाराज तुम पर बहुत प्रसन्न है।
ओ बादशाह सानू घोड़े दा नंबर ते दस छड्डो।
घोड़े का नंबर महाराज के कान में।
कान में?
कान में तो क्या 20 रुपए दक्षिणा रखो। जय हो महाराज, जय हो। ये लो। अब महाराज के फिर से चरण छुओ।
चरण को छू लिए महाराज।
अबे वो हाथ थे, चरण तो पीछे इधर। एक मिनट, ले आशीर्वाद ले।
जय हो महाराज की जय हो, जय हो।
अब नंबर किसी को मत बताना, पीछे के दरवाजे से जा, पीछे के दरवाजे से।
क्या भाई, क्या है?
तुमने मुझे धोखा दिया।
धोखा? ऐसे तो बोलो भाई, महाराज जरा ध्यान कर रहे हैं, बोलो क्या बात है।
तुमने कहा था 5 नंबर का घोड़ा जीतेगा, लेकिन वो तो सबसे पीछे रह गया।
लेकिन जीता कौन से नंबर का?
4।
4। जरा गौर से सुनना भाई लोग, महाराज ने तुम्हें क्या कहा था?
मेरे हाथ में जितनी उंगलियां हैं उतने नंबर का घोड़ा जीतेगा।
कितनी उंगलियां हैं तुम्हारे हाथ में?
5।
गिन के बताओ।
1 2 3 4 5।
पांचवी कहां है?
ये रही।
जरा हाथ ऊपर करना। जरा गौर से देखो भाई लोग, ये अंगूठे को उंगली बोल रहा है। अरे भाई ये अंगूठा है, उंगली नहीं। महाराज ने जो भी कहा था बिल्कुल ठीक कहा था, लेकिन बात तुम्हारी खोपड़ी में नहीं बैठी तो हम क्या करेगा? अगले संडे को नहा धो के सफाई करके आना, तुम्हारा कल्याण कर दूंगा। चलो इधर से।
धोखेबाज है तू, बेईमान है, तू सानू उल्लू बनाया।
लेकिन भाई साहब बात क्या हुई?
ਉਹ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ 6 ਨੰਬਰ ਦੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਟਿਕਟ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਤੇ ਘੋੜਾ ਹੈ 9 ਨੰਬਰ ਦਾ।
लेकिन 9 नंबर का घोड़ा तो आया ना।
9 ਨੰਬਰ ਘੋੜਾ ਹੈ।
टिकट कितने है?
ਓਏ ਕੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋਏ ਟਿਕਟ।
छक्का?
ਆਹੋ ਛੱਕਾ।
एक मिनट। हाँ
ਓਏ ਹੁਣ ਤੇ 9 ਹੈ,
हो गया ना। तो महाराज ने तुमको 9 नंबर बराबर दिया है, लेकिन तुमने 9वें का छक्का कर दिया। इसमें महाराज का कोई कसूर नहीं। अभी सीधी तरह से घर जाओ, अगले संडे आना, तुम्हारा भी उद्धार कर देंगे।
ਸਮਝ ਗਿਆ।
और सुनो, अगर उद्धार करवाना है तो बाहर से उधार लेकर आना, महाराज के पास उधार नहीं चलता है।
ਅੱਛਾ।
अच्छा क्या, हाथ सीधा कर, अबे सीधा कर, चल अभी आया महाराज।
और क्या गधे की दोनों की पिटाई करें।
गधे महाराज की जय हो, गधे महाराज की जय हो। महाराज, आपकी दया से मैं 1000 रुपए जीती हूँ। लीजिए 100 रुपए आपकी दक्षिणा।
जय हो, जय हो, महाराज की जय हो। सुन लिया तुम लोगों ने, 1000 रुपया जीता है इन्होंने। अब चलो निकलो यहां से, हवा दो, चलो चलो। बहुत बहुत शुक्रिया तुम्हारा। अब बाकी के पैसे भी दे दो। ये लो, ये 200 रुपए रखो, तुम्हारा बच्चा बीमार है ना, उसके इलाज के लिए। यहां से जाओ, कोई बात नहीं। अरे वाह बेटा, अब मैं तुझे एक और टाइप पतलून बनाऊंगा।
सेठ जी, मैं कोई बहुत बड़ा साहूकार नहीं हूँ, मामूली सा आदमी हूँ। मैंने आपको 30,000 रुपये दिए थे, ये रही रसीद। अगर आप मेरी रकम मुझे
रामनाथ, इस वक्त मैं तुम्हें 30,000 दे नहीं सकता, लेकिन तुम कोई फिक्र न करो, तुम्हारे रुपए डूबेंगे नहीं। मेरे 3 कमाऊ बेटे हैं, उनकी आमदनी में से धीरे धीरे तुम्हारा कर्जा चुका दूंगा।
आपकी ईमानदारी पर तो शैतान को भी शक नहीं हो सकता, लेकिन अगर आपके बेटे इस पर दस्तखत।
मैं समझ गया रामनाथ। लाओ।
राम, बेटे इस प्रोनोट पर दस्तखत कर दो, इनको तसल्ली हो जाएगी।
वो तो ठीक है पिताजी, लेकिन इस तरह हमारे दस्तखत करा के आप किस किस को तसल्ली देंगे? अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक सलाह दूं।
हाँ बेटा कहो।
एक बार दिवाली की अर्जी दे दीजिए और छुट्टी कीजिए।
क्या?
पिताजी भैया ठीक ही कह रहे हैं, इसके सिवाय कोई चारा ही नहीं है।
श्याम, तुम ये सुनने से पहले मैं मर जाता तो अच्छा। लाओ ये कागज दे दो मुझे।
इधर लाओ मामा, मैं दस्तखत कर देता हूँ।
नहीं रे, तू इस काबिल कहाँ, मुझे किसी के दस्तखत नहीं चाहिए। सुना था कि औलाद का रिश्ता माँ बाप के खून से होता है, लेकिन आज मैं देख रहा हूं कि मेरी औलाद का रिश्ता मेरे खून से नहीं, मेरी दौलत से। रामनाथ मेरे पास एक गाड़ी बची है, देख लो अगर उससे तुम्हारा काम चल जाए।
जी, जैसी आपकी मर्जी सेठ जी।
नहीं नारायण, गाड़ी की चाबियां दो। लो रामनाथ, ठीक है ना?
हाँ ठीक है सेठ जी।
पिताजी, ये आखिरी गाड़ी भी आप दे रहे हैं, क्या अब हम पैदल सड़कों पर घूमेंगे?
राम, ये भी अच्छा नहीं लगता कर्जदार बाप की औलाद गाड़ियों में घूमती फिरे।
मगर पिताजी।
चुप रहो तुम लोग, जाओ यहां से।
लेकिन
अच्छा रामनाथ। नारायण पकड़ो, और तो तुम्हें कुछ दे नहीं सकता, ये सोने की घड़ी ले लो।
सेठ जी
ले लो, तुम्हारे काम आएगी। जाओ।
गोकुल जल्दी से मेरे लिए एक प्याली चाय लेकर आओ।
जी, बड़ी बहू, मालिक की छाती में दर्द हो रहा है, मैं उनके लिए गर्म पानी की थैली लेकर जा रहा हूँ।
पहले चाय लेकर आओ।
कैसी बातें करती हैं बड़ी बहू, आपकी चाय बीमार मालिक की सेवा से ज्यादा जरूरी है।
चुप रहो, मैं जो कहती हूँ पहले वो करो।
जी नहीं, अगर आपको इतनी जल्दी है तो खुद अपने हाथ से चाय बना लीजिए।
बड़ी लंबी हो गई है जबान तेरी, घर की मालकिन को आंखें दिखाता है।
मैं नहीं जानता आजकल घर की मालिकिन कौन है। मैं पहले मालिक का काम करूंगा फिर किसी और का।
तेरी ये मजा, कुछ सुना आपने? दो कौड़ी का नौकर मेरे मुंह लग रहा है।
गोकुल, चाय लाते हो या नहीं? सुना नहीं मैंने क्या कहा?
सुन लिया है राम बाबू, तुम ये चाहते हो कि जैसे तुमने मेरे मालिक से आंखें फेर ली, मैं भी फेर लूं।
क्या कहा? बड़ा आया मालिक का कुत्ता।
भैया, गोकुल दादा पे तुमने हाथ उठाया?
ओहो ठीक है सुंदर, ठीक है, नौकर को ज्यादा सर नहीं चढ़ाना चाहिए।
ये रही गर्म पानी की थैली मालिक।
गोकुल,
जी मालिक।
तुम कहीं और नौकरी कर लो, समझ गए?
समझ गया, लेकिन पालतू कुत्ता हूं मालिक, गली का नहीं जो हर किसी की पत्तल चाट लूंगा। आप मुझे तनख्वाह ना दीजिए मालिक।
ये बात नहीं गोकुल, सेवा की कीमत तनख्वाह से ही नहीं, इज्जत से भी मिलनी चाहिए।
लेकिन आपने बहुत इज्जत दे रखी है मालिक।
हाँ हाँ, बहुत इज्जत दे रखी है, इसीलिए तो आज मेरे बेटे ने तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ मारा है।
बच्चों से भूल हो ही जाती है, उम्र भर आपका नमक खाया है, अब जिंदगी के 4 दिन बाकी हैं, अपने कदमों में पड़ा रहने दीजिए मुझे।
मेरी बात मानो गोकुल, मेरी बात मानो। सुनो सुनो,
जी मालिक।
जब नदी में बाढ़ आती है तो किनारे का दरख्त डूब जाता है, लेकिन दरख्त के पंछी उड़ जाते हैं और उन्हें उड़ जाना ही चाहिए। गोकुल मालिक, तुम भी जाओ, मुझे बड़ी खुशी होगी कि जिसने जिंदगी भर निस्वार्थ मेरी सेवा की है, कम से कम इज्जत की जिंदगी तो बिता रहा है।
मालिक।
तो गोकुल उठो, मैं तो मजबूर हूं, जिनको जन्म दिया उनका साथ तो मुझे निभाना ही पड़ेगा, लेकिन तुम क्यों अपना बुढ़ापा खराब करते हो गोकुल? उठो जाओ, जाओ गोकुल। रहने दे कन्हैया, जी नहीं चाहता।
जी क्यों नहीं चाहता?
अरे पगले, तू हर वक्त मेरे साया क्यों बना रहता है? तू भी राम और श्याम की तरह अपने बारे में सोच, वरना मूर्ख का मूर्ख गंवार का गंवार ही बना रहेगा।
अगर इसी का नाम मूर्खता और गंवारपन है तो मैं मूर्ख और गंवार ही अच्छा हूं। तुम मेरी चिंता ना करो। ये लो मामा, गर्म पानी का सेक करो।
अरे तू समझता ये दर्द गर्म पानी के सेक से अच्छा हो जाएगा?
क्यों नहीं होगा मामा, जरूर होगा।
नहीं रे, मेरा दर्द कुछ और है, कर्ज का दर्द, जवान बेटी की शादी का दर्द। जा कन्हैया, मुझे अकेला छोड़ दे, जा।
मामा।
अरे जा कन्हैया, जाना, जाना कि नहीं?
क्या कीमत है?
सस्ता ही मिल गया, सिर्फ 10,000।
शाबाश, पहनाओ। बाप के गले में कर्ज का फंदा है और बीवी के गले में हीरो का हार पहनाया जा रहा है।
कन्हैया, तुम यहां क्यों आए हो?
मैं ये कहने आया हूं, मामा का दुख मुझसे सहा नहीं जाता।
हाँ हाँ, जैसे सिर्फ तुम ही उनके सगे हो।
सिर्फ मैं ही नहीं, हम सब उनके सगे हैं। आज तक एक ही पेड़ की छाया में बैठे हैं। देखो राम, मामा को अंदर ही अंदर गम खाया जा रहा है। इस वक्त उन्हें तुम्हारे सहारे और दिलासे की जरूरत है। मैं उन्हें लाख तसल्ली देता हूं, लेकिन मेरे तसल्ली देने से क्या होता है? तुम सब श्याम, तुम सब मामा से कह दो गीता की शादी की चिंता ना करें, कर्ज चुकाने की फिक्र ना करें। ये वही मामा है जिनके अच्छे दिनों में हम सब उनके आगे पीछे फिरा करते थे।
चपर चपर बंद कर। वो दिन गए जब तू हर किसी के कंधे पर सवार होता था।
श्याम, मैं वक्त के साथ बदलने वाला आदमी नहीं हूं। मैं तुम्हें सिर्फ यह समझाने आया हूं कि मामा का असली दर्द क्या है।
भाषण बंद कर, जो हमारा फर्ज है हम जानते हैं।
वो तो मैं देख ही रहा हूं। बाप के गले में कर्ज का फंदा है और बीवी के गले में हीरो का हार है। घर में जवान बहन कंवारी बैठी है और भाइयों की उस तरफ नजर तक नहीं उठती। तुम्हारी रगों में खून है या पानी? ना जाने भगवान जैसे मामा के यहाँ ऐसी औलाद कहां से पैदा हो गई। आम के पेड़ पर इमली का फल लगते नहीं सुना था। देख जरूर रहा हूं। बकवास बंद करो, निकल जाओ यहां से। Get out ऐसे, गेट आउट। हमारे सामने जुबान चलाता है, निकल जाए।
लोगों के कुत्ते घरों में जंजीरों से बंधे रहते हैं, लेकिन यहाँ तो खुला ही छोड़ रखा है।
क्या कहा? मुझे कुत्ता कहती हो?
हाँ हाँ, तू है कौन जो हर किसी के मुंह लगा रहता है?
भाभी लगती हो, वरना बता देता कि मैं कौन हूं। बोटी बोटी कर देता तुम्हारी। निकल जाओ।
नहीं,
छोड़ दो मुझे, छोड़ दो लक्ष्मी।
लेकिन हुआ क्या?
राम और श्याम ने मुझे धक्का देकर बाहर फेंक दिया। मंगला भाभी ने मुझे कुत्ता कहा, कुत्ता।
दुनिया का क्या, वो तो देवताओं को भी गाली देती है। लेकिन मैं पूछती हूँ आपको पराई आग में हाथ डालने की क्या जरूरत?
क्या कहा? पराई आग? कौन पराया है इस घर में? तू पराई है, तू बाहर से आई है ना, इसलिए ऐसी बातें करती है। राम, श्याम, सुंदर सब मेरे अपने हैं। क्या मैंने समझा नहीं सकता? मामा का दुख बता नहीं सकता?
आप क्यों नहीं समझते कि आपके इन झगड़ों से मामा और दुखी हो जाएंगे? सुनिए, अब वक्त आ गया है कि हम लोगों को समझ लेना चाहिए कि हम यहाँ कुछ नहीं।
लक्ष्मी, कैसी बातें करती है तू? ये मेरे मामा का घर है, मैं यहाँ सब कुछ हूँ और इन सबको मेरी बातें सुननी होगी।
अच्छा अच्छा, अभी तो चलिए यहाँ से, चलिए ना।
ये दो साड़ियां भी लिख देना। अच्छा, दो साड़ियां मिलाकर 54 कपड़े हुए, समझे?
ये कपड़े धुलने जा रहे हैं या धुल कर आए हैं?
ऐसा क्यों पूछ रहे हैं आप?
इसलिए कि कपड़े इतने साफ और उजले हैं कि धुलाई की कोई जरूरत नजर तो नहीं आती है।
लेकिन आज तक इस घर का यही रिवाज चला आया है कि हम लोग रोज के धुले हुए कपड़े पहनते हैं।
मंगला, तुम इस घर की बड़ी बहू हो, तुमसे तो इस घर की हालत छुपी नहीं है। तुम्हें समझना चाहिए कि अब हम फजूल खर्ची नहीं कर सकते।
मैं कौन सा फजूल खर्च कर रही हूँ? जन्म से अच्छा पहना है, अच्छा खाया है, भिखारियों की तरह मैं नहीं रह सकती। आखिर मैं कलेक्टर की बेटी हूँ।
तुम कलेक्टर की बेटी जरूर हो, लेकिन इस घर की बहू भी हो। मैं तो ये कह रहा था कि अगर हम अपनी चादर देखकर पांव फैलाएं तो ये बुरे दिन भी किसी न किसी तरह कट जाएंगे। नहीं तो तुम जो ठीक समझो करो।
दूसरों को नसीहत करना कितना आसान है, अपने आप तो सट्टे में करोड़ों रुपए बर्बाद कर दिए और हमें बचत की पट्टी पढ़ाते हैं। अगर बचत का इतना ही ख्याल है तो इतने कीमती सिगरेट पीने के बजाय बीड़ी क्यों नहीं पीते? वाह दीदी वाह, खूब मुंह तोड़ जवाब दिया। अरे और नहीं तो क्या करती। <laughs> अगर बचत का इतना ही ख्याल है तो इतने कीमती सिगरेट पीने के बजाय बीड़ी क्यों नहीं पीते?
सारे घर में मैं आपको ढूंढ आई, आप बाहर कहाँ चले गए थे?
क्या बात है पार्वती,
मुझे 50 रुपए दे दीजिए। अपने कुल देवता कृष्ण कन्हैया के मंदिर में इस साल मैं पूजा करने जाऊंगी।
क्या जरूरत है पार्वती, मेरे पास फजूल खर्चों की गुंजाइश नहीं है।
फुजूल खर्चे कैसे? ये तो धर्म कर्म का काम है। पिछले 2-4 सालों से आप दूसरों को पूजा के लिए भेज रहे हैं, शायद इसीलिए ये बुरे दिन हमारे सामने आए और आपकी सेहत भी गिरती जा रही है। लाइए मुझे रुपए दे दीजिए ना।
फजूल बहस मत करो पार्वती, मेरे पास रुपए नहीं, मैं कहां से दूं, मुझे तंग ना करो, जाओ।
अच्छा नहीं देने तो मत दीजिए, मैं अपने बच्चों से ले लूंगी। राम, राम बेटे, मुझे 50 रुपए दो।
50 रुपए?
हाँ, मैंने तुम्हारे पिताजी की सेहत के लिए मंदिर में मन्नत मांग रखी है।
माँ, अगर देवी देवता सिर्फ 50 रुपए में किसी की सेहत ठीक कर सके तो लोग डॉक्टरों को फीस क्यों दे?
बहस क्यों करते हो? क्या तुम्हें अपने पिता की जिंदगी प्यारी नहीं?
लेकिन बेवकूफी का नाम प्यार नहीं। और पिताजी खुद ही तो हर काम में बचत की रट लगाए हुए हैं। अभी मंगला से कह रहे थे कि हर रोज की धुलाई भी बंद कर दो। नहीं माँ, अब इस घर में फिजूल खर्चे की कोई गुंजाइश नहीं।
श्याम बेटे, क्या तुम?
मां, मेरे पास रुपया कहाँ है?
मामा, धूप में क्यों खड़े हो? क्या बात है मामा, बड़े उदास दिख रहे हो।
कुछ नहीं रे, कुछ नहीं।
ओह समझ गया, तुम्हारी उदासी समझ गया। तुम्हें सिगरेट चाहिए ना? मैं अभी दौड़ गया।
अरे नहीं नहीं, मुझे सिगरेट नहीं चाहिए, मैंने सिगरेट पीना छोड़ दिया है।
क्या आप बात करते हो मामा, तुमने सिगरेट पीना छोड़ दिया?
हाँ हाँ, मैंने सिगरेट पीना छोड़ दिया है।
मेरी बात तो सुनो मामा, सुनो मामा।
सुनिए, क्यों मामा जी को तंग कर रहे हैं?
मैं तंग कर रहा हूं?
ओफो, आपको क्या मालूम इस घर में क्या क्या हो रहा है?
क्या हो रहा है?
बच्चों ने रुपए नहीं दिए ना। मैं तुम्हें रोकना चाहता था पार्वती,
फिर सोचा कि तुम खुद ही समझ लो कि बुरे वक्त में अपनी औलाद भी अपनी नहीं होती।
अच्छा, तो उन लोगों ने मामा को सिगरेट छोड़ने पर मजबूर किया। ठीक है, मैं उन सबको तंबाकू के खेत में गाड़ दूंगा।
सुनिए सुनिए, ऐसा क्या कर रहे हैं आप? देखते नहीं मामा मामी की क्या हालत हो गई है, अपने ही घर में पराये हो गए हैं। आपके गुस्से होने से काम और बिगड़ जाएगा।
लक्ष्मी, मामा और मामी की हालत देखकर तो मेरी जान जलती है, लेकिन मैं क्या करूं, मैं क्या करूं?
देखिए देखिए बच्चे आ रहे हैं, उनके सामने शांत हो जाइए।
चाचा चाचा, कहानी सुनाओ चाचा। सुनाना चाचा।
अंटू शंटू, आज मैं तुम्हें कहानी सुना रही हूँ। आओ।
एक राजा की सुन लो कहानी, एक राजा की सुन लो कहानी। कहीं हाथी ना घोड़े ना सेना कोई, ना कहीं थी कोई राजधानी। एक राजा की सुन लो कहानी, एक राजा की सुन लो कहानी। तीन बेटे थे आंखों के तारे, बड़े प्यारे प्यारे दिलों के सहारे। वो थे राजा के अनमोल मोती, निगाहों के ज्योति थे माँ के दुलारे। पलकों की छाँव में गुजरा था बचपन, मस्ती में डूबी जवानी। एक राजा की सुन लो कहानी, एक राजा की सुन लो कहानी।
एक ऐसा मगर दिन भी आया जिसने राजा को निर्धन बनाया। हो गए खाली सारे खजाने, हाय कैसा ये अंधेर छाया। वो जो बेटे थे आंखों के तारे, राजा रानी के दिल के सहारे। काम ऐसे में वो भी ना आए, छुपते फिरते थे आंखें चुराए। आराम के साथी क्या क्या थे, जब वक्त पड़ा तो कोई नहीं। धन दौलत के सब रिश्ते हैं, धन रूठ गया तो कोई नहीं। कौन गिरते को देता सहारा, वो राजा बेचारा थका और हारा। सोचता था कहाँ है वो मोती, वो आंखों की ज्योति बने जो सहारा। राजा तो चुपचाप पीता था आंसू, छुप छुप के रोती थी रानी। एक राजा की सुन लो कहानी, एक राजा की सुन लो कहानी।
हो गया अपना खून पराया, हो गया अपना खून पराया, काम मगर एक चाकर आया। एक भोला इंसान वहाँ था, बचपन से मेहमान वहाँ था। उसने जिसके टुकड़े खाए, सदा उसी के पाँव दबाए। उन बेदर्दों की महफिल में एक वही हमदर्द बचा था, लेकिन मालिक को क्या देता, बेचारे के पास ही क्या था, बेचारे के पास ही क्या था। अपने मालिक के कदमों में रो रो के खुश होता चरण उसके धो धो के। अपना तन मन निछावर वो करता रहा, एक इशारे पे मालिक के मरता रहा। है कहानी मगर बात कल ही की है, ना समझना इसे तुम पुरानी।
एक राजा की सुन लो कहानी।
एक
माँ,
नेकलेस?
आहिस्ता बोलो माँ, वरना रंगे हाथों पकड़ा जाऊंगा।
तू इसे चुरा कर लाया है?
हाँ माँ, बाजार का बहुत सा कर्जा सिर पे चढ़ गया है, उसे चुकाने के लिए चोरी करनी पड़ी।
किसका है ये?
गीता मौसी का।
गीता का?
अरे क्या शोर मचा रखा है यहाँ, क्या कर रहे हो तुम दोनों?
बनवारी घर जैसे आए हैं, इसके लिए मैं खाना लेने जा रही थी।
अरे क्यों झूठ बोल रही हो देवकी, सच कहो ना, क्या बात है? मैंने तो शाम को इसे रसोई घर के पास खाना खाते हुए देखा है।
जी जी पिताजी, ये कह रहा है इसे फिर से भूख लगी है।
अच्छा अच्छा, फिर से खिला दो, लेकिन बत्तियां बंद कर दो, बिजली का बिल बढ़ता है।
आपको मेरे बक्से में से क्या चाहिए?
बता, गीता का नेकलेस कहाँ छुपा रखा है?
गीता का नेकलेस? मुझे क्या मालूम, ना मैंने लिया है ना चुराया है। मेहरबानी करके आप मुझ पर झूठा इल्जाम न लगाइए। आहा, कितनी अनजान बन रही है। इसके आने से पहले इस घर में कभी चोरी हुई थी? तो क्या मैं इस घर में चोरी करने आई हूँ? मंगला भाभी, सरिता भाभी, आप भी मेरी तरह इस घर की बहू बेटियां हैं। आप ही बताइए, क्या बहू बेटी कभी चोरी कर सकती है? गीता, गीता तुम बताओ, क्या मैं चोर हूँ? चोरी जैसा नीच काम मैं कर सकती हूँ?
भैया, बात को आगे ना बढ़ाओ। मुझे अपना नेकलेस चोरी होने का इतना गम नहीं जितना लक्ष्मी भाभी के अपमान का।
गीता, तुम अभी बच्ची हो, अनजान हो। इस चोरी की तह का पता न चला तो आए दिन इस घर में चोरियां हुआ करेंगी।
अरे अब कौन सा फसाद खड़ा हो गया इस घर में?
पिताजी, गीता का नेकलेस चोरी हो गया और हम सबको लक्ष्मी पर शक है।
क्या बकवास कर रहे हो?
बकवास नहीं पिताजी, अगर ये नहीं मानी तो मैं पुलिस को बुलाऊंगा।
पुलिस को बुलाओगे? मेरे दरवाजे पर पुलिस को बुलाओगे? बस इतनी अकल रखते हो तुम?
पिताजी, अब हम वो करोड़पति नहीं रहे जो एक कीमती नेकलेस की चोरी को हंसी मजाक में नजरअंदाज कर दे।
ठीक कहे तुम भैया, आज गीता की चोरी हुई, कल सरिता की होगी, परसों मंगला भाभी की। घर में और भी तो जेवर हैं।
हाँ बेटा, ये घर तो जेवरों से भरा पड़ा है और इस घर के मालिक का बाल बाल कर्ज में फंसा हुआ है। अगर पुलिस आएगी तो सिर्फ लक्ष्मी की ही नहीं, तुम सबकी तलाशी होगी। जो थोड़ी बहुत इज्जत रह गई है वो भी चली जाएगी जब तुम में से कोई चोरी के इल्जाम में पकड़ा जाएगा।
राम भैया, डैडी ठीक है तो कहते हैं, शरीफों के घर में पुलिस का क्या काम? अगर पुलिस आ गई तो।
ठीक है भैया, एक जरा सी नेकलेस के लिए पिताजी का दिल क्यों दुखाना।
तुम चुप रहो देवकी, तुम लोग मुंह क्या ताक रहे हो, जाओ अपना अपना काम करो। अपने कपड़े उठा लो बेटी।
देखा भाभी, पिताजी भी लक्ष्मी की तरफदारी करने लगे। और सुंदर का क्या, वो तो है ही दुमछला। लक्ष्मी दिखने में बुरी नहीं, जवान है, हो सकता है कल राम और श्याम भी उसकी तरफदारी करने लगे। एक खूबसूरत लड़की का एक गंवार से रिश्ता कभी ना कभी गुल जरूर खिला देता है। छी छी छी, कहते हुए शर्म आती है, लेकिन कर भी क्या सकते हैं, इकट्ठे जो रहते हैं।
ए अंटू शंटू, कहाँ तुम? इधर आओ, तुम्हारे लिए केले लाया हूँ, संतरे लाया हूँ। राधे का सुने बंसरी। लक्ष्मी, तू रो क्यों रही है? क्या हुआ? ओहो, अब रोती जाएगी या कुछ कहेगी भी?
किसी ने गीता का नेकलेस चुरा लिया है और वो लोग मुझे चोर कह रहे हैं।
<laughs> बस इतनी सी बात थी जिस पर मोतियों जैसे आंसू लुटा दिए। तुझे चोर कहा तो क्या हुआ? उस दिन मुझे कुत्ता नहीं कहा था? पगली, आदमी अपनों की बात दिल में रख ले तो जीना मुश्किल हो जाए।
सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने आपको गंवार और मुझे खूबसूरत कहकर इधर उधर की बातें भी की।
<laughs> तुझे खूबसूरत कहा, चलो कोई तो सच बात कही। <laughs> वैसे ठीक ही तो है लक्ष्मी, मुझ जैसे भोले बादशाह को तुझ जैसी खूबसूरत लड़की कहां से मिलती?
आप कुछ नहीं समझते, कैसे समझाऊं आपको कि उनकी बातों का क्या मतलब था।
राम कसम, आज तक चेहरा इतना लाल कभी नहीं देखा। ए, गुस्से में तू और भी प्यारी लगती है।
आपको मजाक सूझ रहा है और यहाँ मेरा दिल बैठा जा रहा है। चलिए कहीं और चले, ये घर हमारी जगह नहीं।
लक्ष्मी, क्या कहा? इस घर को छोड़ के कहीं चले जाएं? तू इस घर में फूट डालने आई है। ये लोग हमें बुरा कहें, हमारा अपमान करें, फिर भी ये सब हमारे हैं। मामा मामी हमारी डाल है और हम सब इस डाल के पंछी हैं। हमारा जीना मरना इसी डाल के साथ होगा। फिर कभी ऐसी बात की तो जान से मार डालूंगा।
ऐसा करेंगे तो मेरा जीवन सफल हो जाएगा। दिन रात दूसरों की चली कटी सुनने से तो आपके हाथों मर जाना अच्छा है। सर पे छत और दो वक्त की रोटी ही सब कुछ नहीं होती। भूखे को तो भीख भी मिल जाती है, लेकिन बेइज्जत आदमी को तो कोई पास भी नहीं बिठाता।
बस बस, ज्यादा जबान मत चला। तू मेरी बीवी है, तू वही करेगी जो मैं कहूंगा।
चाचा चाचा, तुम्हें दादाजी बुला रहे हैं।
मामा, तुमने मुझे बुलाया मामा? क्या बात है मामा, चुप क्यों हो मामा?
कन्हैया, मैं तुझसे कुछ कहना चाहता हूँ,
तो कहते क्यों नहीं?
तू फौरन यहाँ से चला जाए।
ठीक है, तुमने बुलाया था तो मैं आ गया, अब चला जाता हूं।
तू समझा नहीं मैं क्या कहना चाहता हूँ।
तो समझा दो ना मामा।
मैं चाहता हूँ कि लक्ष्मी को साथ लेकर चला जाए।
<laughs> मामा, मजाक के लिए कोई और नहीं मिला? तुम तो जानते ही हो लक्ष्मी हमेशा मामी के साथ बाहर जाती है, मेरे साथ नहीं जाती।
अरे अरे कन्हैया, मुझे समझने की कोशिश कर। मैं चाहता हूँ कि लक्ष्मी को साथ लेकर कोई और ठिकाना ढूंढ ले।
क्या मामा, मामा, मामा क्या कहा?
हाँ कन्हैया, अब तेरा यहाँ से चले जाने का वक्त आ गया है।
तुम ये चाहते हो कि मैं ये घर छोड़कर चला जाऊं?
हाँ, मैं यही चाहता हूँ।
मैं नहीं जाऊंगा।
नहीं जाएगा? तेरी रगों में गैरत का खून नहीं तू मर्द नहीं?
है हूं,
अगर मर्द है तो अपने बलबूते पर अपना और अपनी बीवी का पेट नहीं भर सकता।
बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं।
हाँ हाँ बिल्कुल नहीं।
तू मेरी बात
मामा, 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 जरा याद करो मामा, जब मैंने लक्ष्मी से शादी करने का फैसला किया था तो मैंने तुम्हें साफ साफ कह दिया था कि मेरे साथ साथ तुम्हें लक्ष्मी की जिम्मेदारी भी उठानी पड़ेगी, और तुमने मंजूर किया था। तुम्हें याद है कि भूल गए?
याद है, याद है।
तो अब क्या हुआ? इस घर में जहां राम, श्याम, सुंदर सबका पेट पल रहा है, वहां मेरा और लक्ष्मी का गुजारा नहीं हो सकता?
ये क्यों भूलता कन्हैया, वो मेरे अपने बच्चे हैं, मैंने उन्हें जन्म दिया है, उनका साथ निभाना मेरा फर्ज है।
और मेरा?
मैं तुझसे सच कहूं तुझे बुरा तो नहीं लगेगा?
हाँ हाँ कहो कहो।
तू मेरा क्या लगता है?
मामा,
तू खुद जानता है तू मेरा कोई नहीं,
मामा, मैं तुम्हारा कोई नहीं।
कोई नहीं, कोई नहीं।
ठीक है तो मैं जाता हूं,
हाँ जा जा जा।
लेकिन लक्ष्मी को लेकर मैं जाऊंगा कहां? मामा, तुम्हारे सिवा इस दुनिया में मेरा है ही कौन? ये घर छोड़कर मैं अपना सर कहां छुपाऊंगा?
ये मुझे नहीं मालूम, अपनी मेहनत की रूखी सूखी खाकर अपना और लक्ष्मी का पेट भर लेना, लेकिन तू जा यहां से।
मामा, मामा, अपने दिल से कह रहे हो?
हाँ दिल से कह रहा हूं, दिमाग से कह रहा हूं, तू जा यहां से और मेरा मुंह कभी ना देखना।
नहीं मामा, ऐसा ना कहो, तुम्हारा मुंह भी ना देखो, मामी क्या कहेगी?
कुछ नहीं कहेगी, मैं जो चाहता हूं तेरी मामी भी वही चाहती है। तू जा यहां से, जा।
मामी भी यही चाहती है।
अरे कह जो दिया, मामी भी यही चाहती, तू जाता है।
मामा चिल्लाओ नहीं मामा, चिल्लाओ नहीं, खांसी का दौरा फिर से पड़ जाएगा।
तू जा यहां से, तू जा यहां से, तू जा यहां से कन्हैया।
बैठ जाओ, बैठ जाओ मामा। मामा, मामा, मैं जाता हूँ मामा, मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ।
कन्हैया, ये ले प्रसाद।
मिल गया प्रसाद।
क्या हुआ बेटे?
अब क्यों इतना प्यार जता रही हो? मुझसे इतना ही प्यार था तो मुझे इस तरह घर से निकल जाने को ना कहती।
अरे क्या बड़बड़ा रहा है?
जैसे तुम्हें कुछ मालूम ही नहीं। तुमने क्यों मामा से कहा कि मैं और लक्ष्मी इस घर से चले जाएं? लेकिन कहाँ जाएंगे हम? तुम दोनों के सिवा किसका सहारा है मुझे? और फिर तुमने कौन सा अपने बच्चों की तरह मुझे पढ़ाया लिखाया है?
कन्हैया,
इस घर से बाहर जाकर मैं क्या करूंगा? ठीक है, ठीक है, ठीक है मामी, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि तुम इतनी निर्दयी हो।
कन्हैया बेटे मेरी भी कुछ सुन।
क्या आपने कन्हैया लक्ष्मी को घर से जाने के लिए कहा?
हाँ पार्वती कहा है, क्योंकि
क्यों? अगर उन्होंने कुछ गलती की है तो उन्हें बुलाकर डांट देते।
पार्वती,
क्या वो हमारे बच्चे नहीं है? वो कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे? जब उसने भोलेपन से मुझसे पूछा क्या तुमने अपने बच्चों की तरह मुझे पढ़ाया लिखा है, तो मेरा जी भर आया।
तो क्या तुम समझ रहे हो मुझे बड़ी खुशी हो रही है पार्वती?
लेकिन क्या कसूर किया है उन्होंने?
उनका कोई कसूर नहीं पार्वती। तुम नहीं जानती आज सब ने मिलकर लक्ष्मी को चोर ठहराया, उसके खिलाफ बड़ी गंदी गंदी बातें कही।
किसने?
हमारे अपने बच्चों ने। लक्ष्मी और कन्हैया के खिलाफ कोई कुछ कहे तो मेरे दिल में तीर सा लग जाता है, और आज वो तीर घुस गया मेरे दिल में। बड़ी मुश्किल से अपने जख्मी दिल को थामा, बड़ी मुश्किल से अपनी जबान को ये कहने पर मजबूर किया, कन्हैया तू लक्ष्मी को लेकर यहां से चला जा, चला जा।
लेकिन उनके पास तो कुछ भी नहीं है। आपने उनके गुजारे के लिए कुछ दिया उन्हें?
नहीं पार्वती, आज जो मेरे हैं, जो मुझसे प्यार करते हैं, उन्हें देने के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है। जिंदगी में यह फुर्सत ही नहीं मिली कि सोचूं कि अपने मेरे हैं या पराये मेरे अपने हैं। और आज इस गफलत की सजा तुमको, गीता को, कन्हैया और लक्ष्मी को, सबको मिल रही है।
तो फिर मैं यहाँ से उन्हें दर दर की ठोकरें खाने के लिए नहीं जाने दूंगी।
पार्वती, अभी तक तुमने अपने बच्चों को पहचाना नहीं, तुमने सोचा नहीं कि मेरे मर जाने,
ऐसा न कहिए।
हाँ पार्वती, मेरे मर जाने के बाद कन्हैया और लक्ष्मी की क्या दुर्दशा होगी ये तुमने सोचा नहीं। और कन्हैया भी जब तक इस घर में रहेगा इस बात को समझेगा नहीं, क्योंकि उसके दिल में मैल नहीं, उसकी सेवा में कोई स्वार्थ नहीं। उसे जाने दो पार्वती, उसे जाने दो। वक्त के दो चार थपेड़ खाकर वो दुनिया में जिंदा रहना सीख लेगा, कम से कम अपने पैरों पर खड़ा तो हो जाएगा।
हट्टू शट्टू, तुम क्यों रोते हो, तुम क्यों रोते हो? देखो मैं बाहर जाके बहुत सी कहानियां सीख जाऊंगा और फिर वो सारी कहानियां तुम्हें सुनाऊंगा। चुप हो जाओ, चुप हो जाओ हट्टू शट्टू, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ।
लक्ष्मी, ये दाल चावल लेके जाओ।
इसकी क्या जरूरत थी मामी?
बेटी, अब इस उजड़ी नगरी में रखा ही क्या है जो तुम्हें दूं। जब तक कन्हैया काम पर न लग जाए इसी से गुजारा कर लेना। बेटी, दूसरों की गुलामी से अपने पति के साथ फाके काट लेना कहीं अच्छा है।
और जहां तुम्हारा कन्हैया है ना, वहीं वृंदावन है।
मामी, आपकी शिक्षा उठते बैठते याद रखूंगी। आपने मुझे धरती से उठाकर आकाश पर बिठाया। आपके उपकारों का बदला मैं 100 जन्म में भी नहीं चुका सकूंगी। एक विनती है मामी।
क्या बात है बेटी?
ये जेवर आपने मुझे शादी के वक्त दिए थे, मैं इन्हें कहाँ कहाँ उठाए फिरूंगी। गीता की शादी के लिए रख लीजिए इन्हें।
बेटी, तुमने जो कुछ कहा है सेवा भाव से कहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगा किसी ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा हो। एक तो निराश बेसहारा मैं तुम्हें घर से भेज रही हूं, ऊपर से तुम्हारी ये जेवर ले लो। लक्ष्मी, बड़ी बेटी के जेवर उतार कर छोटी बेटी की शादी करने वाली मां मैं नहीं हूं। इसे अपने पास रखो बेटी, अपने पास रखो। लक्ष्मी, मेरे मूर्ख बच्चों को क्षमा कर देना।
मामी।
लक्ष्मी, अरे ओ लक्ष्मी, चल जल्दी आ। मैं सोचता था मेरे जाते समय तुम सब रो पड़ोगे, मुझे ये घर छोड़कर नहीं जाने दोगे, लेकिन तुम्हें तो जरा भी परवाह नहीं, सब बुत बने खड़े हो। हाँ हाँ ठीक है, मेरी परवाह किसे होगी, मैं अनाथ जो हूं।
इसमें क्या है?
कुछ भी हो, तुम्हें इससे क्या?
दिखा मुझे।
नहीं दिखाता, जाओ।
भैया
ये जरूर कुछ चोरी करके ले जा रहा है। क्या कहा?
दिखाता या नहीं?
नहीं दिखाऊंगा, नहीं दिखाऊंगा मैं।
श्याम, ये क्या तमाशा लगा रखा है?
तुम चुप रहो मां, देखो ना मामी।
देखो देखो क्या है, जल्दी। चप्पल।
देखा मां, और कुछ नहीं मिला तो पिताजी की चप्पलें चुरा के ले जा रहा था।
कन्हैया, इन टूटी हुई चप्पलों के लिए क्यों अपनी बेइज्जती करवा रहा है?
मामी, मामा की चप्पल मेरे पास रहेगी तो मैं समझूंगा मामा भी मेरे आसपास ही हैं। तुम ही कहो मामी, 15-20 बरस तक जिस भले आदमी के पांव मैंने दबाए हैं, क्या मैं उन पांव की एक निशानी भी अपने पास नहीं रख सकता? बोलो मामी, क्या मुझे इतना भी हक नहीं कि मैं मामा की चप्पल अपने साथ ले जाऊं?
कन्हैया, तू सिर्फ चप्पल ही इस घर से लेकर नहीं जा रहा, बल्कि चप्पल के साथ निष्काम प्यार, निष्काम सेवा, निष्काम पूजा की भावनाएं भी लेकर जा रहा है।
मामी।
कन्हैया, कन्हैया, तेरे चले जाने के बाद ये घर एक ऐसा उजड़ा हुआ मंदिर बनकर रह जाएगा जिसमें भगवान की मूर्ति तो होगी, लेकिन आरती उतारने वाला पुजारी न होगा।
मामी, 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 दरवाजा खोलो मामी, मामी, मामी। मैंने कौन सा ऐसा पाप किया मामी कि जाते समय मुझे आशीर्वाद भी नहीं दे रही। अच्छा मामी, तुम्हारा कन्हैया जा रहा, जा रहा तुम्हारा कन्हैया।
देख गीता, मामा का और मामी का ख्याल रखना। नहीं गीता नहीं, रो नहीं गीता, रो नहीं, रो नहीं। अच्छा मैं चलता हूँ, मैं चलता हूँ। चल लक्ष्मी चलो।
अरे कन्हैया, लक्ष्मी, गाड़ी वाले जरा रोको रोको।
मामा जी,
जीती रहो बेटे। कन्हैया मुझसे नाराज है, सच्चा जो ठहरा। बेटी ये तेरा माधो है, लेकिन चिकनी मिट्टी का, अपनी तपस्या से इसे मजबूत आदमी बना देना।
मामा जी, जब आपका आशीर्वाद हमारे साथ है तो हमें किस बात की चिंता है?
बेटी इनकार न करना, इसी काम पर गया हुआ था। ये ले, जरूरत के वक्त थोड़ा कुछ भी बहुत होता है, इससे ज्यादा कर न सका। क्यों दोस्त, ऐसा भी क्या गुस्सा, जाते वक्त एक मुस्कुराहट तो इस तरफ फेंक दो। जानता हूं तेरा कसूरवार हूं, लेकिन तू तो बहुत बड़े दिल का आदमी है, माफ नहीं कर सकता। मैं तुझसे बड़ा हूं, क्या तेरे पैर छू लूं?
बाबा ऐसा रखो, बाबा ऐसा रखो, बाबा ऐसा क्यों कहते हो, ऐसा क्यों कहते हो बाबा?
अरे अरे क्यों बच्चों की तरह रो रहा कन्हैया? मैंने जो कुछ किया तेरे भले के लिए किया है। उठ उठ उठ
बाबा बाबा बाबा,
बस चुप हो जा कन्हैया, चुप हो जा। पगले, जिंदगी में हंसने रोने दोनों के वक्त आते हैं। कई लोगों के हंस हंस कर भी नहीं गुजरती और कई लोग रो रो कर भी गुजार देते हैं। यही सिखाने के लिए मैं तुझे अपने आप से दूर कर रहा हूं कन्हैया।
बाबा बाबा बाबा।
चुप हो जा कन्हैया, चुप हो जा, चुप हो जा। अरे चुप भी हो जा कन्हैया, तू रोता रहेगा तो इस बच्ची को कौन सहारा देगा? चुप हो जा कन्हैया, चुप हो जा।
बाबा बाबा, मुझे चुप करा रहे हो और खुद रो रहे हो।
कन्हैया बस ये आखिरी झड़ी है, अब तो सूखी बरसातों के दिन आ गए।
मुझे वचन दे, तू जिंदगी से लड़ेगा, किसी का एहसान नहीं उठाएगा, अपने पैरों पर खड़ा होगा।
अच्छा बाबा, अच्छा।
जा बैठ जा गाड़ी में।
मामा तुम भी घर जाओ मामा, ज्यादा धूप तुम्हारे लिए अच्छी नहीं। चलो लक्ष्मी। और हाँ मामा, सुनो मामा, वक्त पर खाना खाना, वक्त पर सो जाना। पाँव दबाने के लिए मैं ना सही, मामी तो है। और हाँ मामा, घर में कोई भी कुछ कहे तो गुस्सा नहीं करना, इससे तुम्हारे खून का दौरा और बढ़ जाएगा।
तो ठीक कहता कन्हैया, लेकिन अब बढ़ने के दिन नहीं, घटने के दिन आ गए। जो जो शाम होती है आदमी छोटा होता जाता है और साया लंबा होता जाता है। जा बैठ जा गाड़ी में, जा।
अच्छा मामा।
खुश रहो, खुश रहो मेरे पगले, खुश रहो। जा। तुम तो दूर हो गए और भी नजदीक हो गए।
आपको क्या चाहिए? पान लो, पान पूना कम चूना और कत्था दूना, ये लो। और आपको क्या चाहिए? सिगरेट।
लक्ष्मी ये ले।
तुम इस मोहल्ले में नए नए आए हो?
जी हाँ।
इसीलिए कीमत पूछे बगैर केले खा गए।
केलों की कीमत कौन नहीं जानता, भूख लगी खा लिए। लक्ष्मी पैसे निकाल। भाई साहब ये लो, 2 केलों की कीमत काट लो, बाकी पैसे मुझे दे दो।
बाकी किस बात के? 15 और निकालो।
15 रुपए? 2 केले क्या 25 रुपए के होते हैं?
तो फिर मेरे केले वापस कर दो।
वो तो हमने खा लिए, वो कैसे वापस होंगे? अगर कहो तो दूसरी दुकान से लेकर दे दूं।
नहीं नहीं नहीं, मुझे वही केले चाहिए जो तुमने अभी खाए हैं, नहीं तो 15 रुपए निकालो।
अरे वाह, क्या लूट मची है, नहीं निकालता जाओ।
अरे पैसे नहीं, अरे तू पैसे नहीं, मुझे पैसे निकालो। पैसे नहीं निकाल।
अबे हाथ से क्या बात करता है, मुंह से बात कर। छोड़ कर।
अरे तू पैसे निकाल दे।
अरे क्या निकाल, छोड़ कर।
अरे तुम क्या बात है?
हमने दाम पूछे बगैर 2 केले खा लिए, अब 2 केलों की कीमत 25 रुपए मांगता है।
अच्छा, केला क्या खाया, सोना खा लिया?
बादशाह, कसूर तुम्हारा।
हाँ? उस्ताद, इसने तो मुझसे पूछा तक नहीं।
हाँ मालूम है मालूम है, पहले इससे दाम ठहराने थे, उसके बाद केले खाने थे। अब तो 25 रुपए देने पड़ेंगे।
किस अंधेर नगरी में आ गए हैं?
यहाँ का राजा भी चौपट है, 15 रुपए दे दो भाई।
अरे वाह उस्ताद वाह, आपको तो किसी मुल्क का न्याय मंत्री होना चाहिए था। क्या पियेंगे आप?
मुफ्त की मिल जाएगी तो एक नारंगी पी लूंगा।
हमारा एक क्या दो चार।
अरे सुनो।
हाँ जी।
ये बकरा है कि बकरी?
बकरी।
किसकी है?
है तो मेरी, बच्चों का दिल बहलाने के लिए रखी है।
दे दीजिए पैसे।
ये लो 15 रुपए, हराम की कमाई से महल खड़े कर लेना।
ये लो बादशाह, ये बकरी भी साथ लेते जाओ।
अरे अरे, मेरी बकरी से क्यों देती हो?
देखो बादशाह, जो केले इस बादशाह ने खाए उन केलों के छिलके तुम्हारी इस मोहतरमा बकरी ने खा लिए और उस बेचारे से पूछा तक नहीं।
तो क्या इसके बदले में ये मेरी बकरी भी ले जाएगा?
नहीं नहीं, तुम इसके छिलके वापस लौटा दो।
छिलके कितने चाहिए? इधर से निकाल लो, इधर से निकाल लो।
वाह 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 वाह, अपने को ये छिलके नहीं चाहिए, अपने को तो वो 25 रुपए वाले केले के छिलके चाहिए जो तुम्हारी बकरी के पेट के अंदर है।
बकरी के पेट से क्या छिलके वापस आएंगे?
नहीं आएंगे तो तुम उसके दाम दे दो। फी छिलका 25 रुपया होता है, दो छिलकों की कीमत 50 रुपए, 50 रुपए तुम ये बादशाह को दे दो।
क्या अजीब लूट मचाई है।
अबे चिल्ला मत, अगर सुप्रीम कोर्ट तक भी जाएगा तो फैसला इसके हाथ में होगा। अब सीधी तरह से 50 रुपए दे दे, वरना केले के छिलके की तरह ये हैंटर से तेरे भी छिलके निकाल दूंगा मेरे लाल।
ये तो वही वाली बात हुई, चोरों को मोर पड़ गए।
पड़ने वाले पड़ गए। अब सीधी तरह से 50 रुपए दे दो, वरना ये देखा है हंटर उल्ला खां काबली।
उस्ताद, मैं 25 रुपए वापस देता हूँ, जो केले खाए वो मुफ्त में।
ठीक है, तो 25 रुपए तुम इनको दे दो और अपनी पीठ पे 25 हंटर खा लो, हिसाब बराबर हो गया।
ना ना बाबा ना ना, मैं 50 ही वापस कर देता हूँ। लो ये 25 ईमानदारी के
और ये 25 तुम्हारी बेईमानी के। ये कलयुग है बाबा, कलयुग, कलयुग नहीं। इस हाथ दे उस हाथ ले, अब दोनों हाथ से अपनी बकरी पकड़ ले और ये रही मेरी नारंगी, जाने दे। ये लो बादशाह, 25 और 25 50।
मुझे हराम के पैसे नहीं चाहिए, मेरे हिसाब से मेरे पैसे वापस कर दो।
अरे बादशाह, घर आई हुई लक्ष्मी को नहीं ठुकराते, ले ले।
मुझे नहीं चाहिए।
ये ले भाई नारंगी। ठीक है, ये हलाल के 25 तो ले लो तुम, ये हराम के 25 किसी और के काम आ जाएंगे। अरे सुनो, ये तुम अपनी बीवी के साथ इस मोहल्ले में क्यों आए?
क्या बताऊं, मामा के बुरे दिन आ गए, हमें वो घर छोड़ना पड़ा।
समझा, लेकिन अब कहां जा रहे हो?
जहां पांव ले जाएं।
<laughs> तो इसमें निराश क्यों होते हो भाई? इतनी बड़ी दुनिया में क्या तुम्हें कोई सहारा नहीं मिलेगा? चलो मेरे घर चलो।
बहुत बहुत शुक्रिया, हम किसी पर बोझ नहीं बनना चाहते।
अरे बोझ की क्या बात करते हो? गरीब से गरीब का वो रिश्ता होता है जो सगे भाई का सगे भाई से नहीं होता। रत्ना की शादी के बाद मैं भी ये समझूंगा कि मुझे मेरी बहन मिल गई। चलो बहन, भाई के घर चलो। चलो ना कन्हैया, सोचते क्या, चलो। अरे चलो ना यार, <laughs> चलो।
वाह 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 वाह, एक औरत के आ जाने से इस घर से कितनों को बाहर जाना पड़ा।
क्यों भैया, यहाँ पहले भी कोई रहते थे?
हाँ, मेरी बहुत बड़ी फैमिली थी, यहाँ चूहे लोग रहते थे, छिपकलियां रहती थी, मकड़ी रहती थी, लेकिन तुमने आकर ऐसी झाड़ू मारी कि सब साफ हो गए। मुल्ला दो प्यादा ने मुझे ठीक ही कहा था, अगर किसी अच्छी औरत के हाथ कूड़े करकट पर भी लग जाए तो वो भी जन्नत हो जाती है।
तुम भी कैसी बातें करते हो।
हो, ये मुंडी उधर करके क्या हो रहा है? मिस्टर भरत जी, ये क्या रामचंद्र जी की खड़ावें आप सिंहासन पर रख रहे हैं?
बीरबल भाई, ये चप्पलें जिनकी हैं वो मेरे लिए श्री रामचंद्र जी ही हैं।
ओह, मैं समझा, तो ये तुम्हारे मामा जी की चरण दासियां हैं।
हाँ,
लेकिन भाई कन्हैया, तुम थोड़े लेट हो गए। अगर तुम 10-15 हजार साल पहले पैदा हुए होते ना, तो ये चालू दुनिया तुम्हारी तपस्या की कुछ तो कदर करती।
मेरी तपस्या का संबंध मेरे मन से है, दुनिया से नहीं। दुनिया तो सिर्फ लेना जानती है, देना नहीं।
अगर ये बात तुम्हारी खोपड़ी में आ गई है तो तुम कमा खाओगे। लक्ष्मी बहन, चने की दाल की खुशबू आ रही है।
हाँ भैया, आते वक्त मामी ने राशन दिया था, कुछ दिनों तक गुजारा हो जाएगा।
देखो लक्ष्मी बहन, तुम अपने भाई के साथ ये कुछ दिनों की बात ना करो। जब तक तुम्हारा ये भाई बीरबल जिंदा है तुम्हें खाने वाने की कोई तकलीफ नहीं होगी।
समझे?
भैया, तुम्हारा इतना ही एहसान काफी है कि तुमने अपने घर में हमें आसरा दिया। आज अगर मेरा सगा भाई मधु भी होता तो शायद वो भी ऐसा ना करता।
मधु, लक्ष्मी, लक्ष्मी, लक्ष्मी बहन, क्या तुम्हारे भाई का नाम मधु है?
हाँ भैया, कौन जाने आज वो जिंदा भी है या नहीं।
तो मैं,
छोड़ो लक्ष्मी, ऐसे आदमी को क्या याद करना जो अपने माँ बाप, अपनी छोटी बहन को नागपुर में अकेला छोड़कर घर से भाग गया। बाप उसी सदमे में मर गया, माँ फाकों से चल बसी। अगर मेरे मामा मामी वक्त पर काम ना आते तो तू भी गलियों में भीख मांग रही होती। ऐसे आदमी का नाम लेना भी पाप। क्यों बीरबल भाई, ठीक है ना?
हाँ ठीक है।
अरे भैया, ये सारी बातें सुनकर तुम इतने दुखी हो गए।
नहीं रे, ऐसी कोई बात नहीं। ये तो मेरा सौभाग्य है कि तुम मेरे पास हो। अगर मेरी कमाई का कुछ रुपया तुम दोनों पर भी खर्च हो तो मुझे बड़ा अच्छा लगेगा।
नहीं बीरबल भाई, हम तुम पर बोझ नहीं बनना चाहते। घर से चलते समय मामा ने मुझे शिक्षा दी थी कि मैं किसी का एहसान ना लूं, अपने पांव पर आप खड़ा होने की कोशिश करूं। बस कहीं नौकरी मिल जाए तो सब ठीक हो जाएगा।
ये कौन सी बड़ी बात है? सुना, फैक्ट्री का भोंगा, नौकरी पक्की।
क्या सच्ची?
हाँ सच्ची।
लक्ष्मी,
मैनेजर साहब आ गए।
देखो भाई, नौकरी तो तुम्हें मिल जाएगी, लेकिन एक बात याद रखना, जब क्लर्क साहब अपनी मेज की दराज खोले तो उसमें 5, 10, 15 डाल देना। उसके बाद अगर वो मेज की दराज बंद कर दे तो तुम समझो कि तुम्हारी किस्मत का दरवाजा खुल गया। जाओ जाओ अंदर जाओ।
अच्छा, मैं आहूजा मोटर्स में 5 साल फिटर का काम करता रहा हूँ, सर्टिफिकेट है मेरे पास।
ठीक है ठीक है,
ओह
लेकिन हमारे यहाँ फिटर की जगह कोई खाली नहीं है।
जनाब, आप मालिक हैं, आप चाहे तो नई जगह भी बना सकते हैं।
हाँ, नई जगह बना सकता हूँ, लेकिन कुछ और। अच्छा अच्छा, ढूंढो राम, तुम ऐसा करना, अगले महीने की पहली तारीख को आ जाना।
मेहरबानी जनाब, मेहरबानी।
दोनों कहाँ जाते हो, एक एक करके जाओ।
ये मेरा भतीजा है, बिना चाचा के कहीं नहीं जाता।
हाँ, तो याद रखो, जब क्लर्क साहब,
हाँ, वो सब मुझे मालूम है। दराज क्लोज, किस्मत ओपन। भतीजे अंदर। नमस्ते।
तुम दोनों एक साथ क्यों आए हो? मैं एक वक्त पर सिर्फ एक आदमी से मिलता हूँ।
माई बाप, नौकरी तो इस बेचारे को चाहिए, मैं तो सिर्फ आपके दर्शनम के लिए आया था।
ओ आई सी। हाँ, तुम क्या क्या जानते हो?
जी मालिक, मैं बहुत ही ईमानदार आदमी हूँ, मजबूत भी हूँ, दिन रात मेहनत कर सकता हूँ।
और माई बाप, आपकी फैक्ट्री के साथ ये आपके घर का भी काम कर लेगा।
हाँ।
बस इतना ही, और कोई तजुर्बा नहीं?
माई बाप, तजुर्बे से क्या होता है? आज के अखबार में आपने पढ़ा नहीं, बड़े बड़े डिग्री वाले इंजीनियर लोगों ने बरसों की मेहनत और करोड़ों की लागत लगाकर एक डैम बनाया, और कल रात एक ही बरसात पड़ते ही वो डैम डैम फुल हो गया, मेरा मतलब फूस हो गया, और वही डैम पानी में तैरने लगा।
शाबाश, शाबाश। तुम मेरी बात नहीं समझे। नौकरी तो मैं तुम्हें दे सकता हूं, लेकिन तुम्हें नौकरी देने से मुझे क्या मिलेगा?
जनाब, आपको फैक्ट्री का मालिक तनख्वाह नहीं देता?
तुम लोग अब भी मेरी बात नहीं समझे।
<laughs> माई बाप, मैं समझ गया हूं, आपका मतलब है हिंदी में रिश्वत और अंग्रेजी में ब्राइब से है ना?
ये मैंने कहा, चिल्लाते क्यों?
अरे मेरा हाथ अटक गया।
यहाँ कोई नौकरी नहीं, हाथ निकालो।
अरे मैं तो छोड़ता हूं लेकिन कंबल नहीं छोड़ता।
अरे निकालो, अरे निकालो।
मेरे लाल, अब तुम क्यों चिल्ला रहे हो? बोलो नौकरी है कि नहीं?
नहीं है, नहीं, नहीं।
नहीं है, नहीं है।
क्या हंगामा है? ये दफ्तर है चौपाल, क्या शोर मचा रखा है तुम लोगों ने?
कुछ नहीं साहब, कुछ नहीं।
बहुत कुछ है साहब, मैं अपने भतीजे को नौकरी दिलाने के लिए आया था, ये बेचारा इतना
तुम चुप रहो। साहब, असल बात यह है, ये छोटे साहब कहने लगे तुम्हें नौकरी देने से मुझे क्या मिलेगा।
साहब ये लफड़े वाली बात कुछ भी नहीं जानता। बात दरअसल ये साहब, ये आदमी हम लोग से माल खाना मांगता था, मैं इसको इसका हाथ गर्म करने के लिए अपनी जेब से रुपया निकालकर जो ही दराज में डाला, बस मेरा हाथ भी अटक गया और नोट भी अटक गई, अब निकलता ही नहीं है। निकला।
अच्छा, तो तुम्हारे बारे में जो कुछ सुन रहा था सच निकला। You dismissed.
साहब मेरे चार बच्चे, मैं कहाँ जाऊं?
Get out! नहीं साहब, नहीं साहब, उसे माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए।
लो अपने रुपये।
हाँ साहब, ये सब रुपए तो मैंने दिए थे।
नहीं नहीं साहब, ये झूठ बोलता है। तुमने कहाँ दिए थे? तुमने तो 1 रुपया दिया था, एक, बाकी तो किसी और के हैं। ये लीजिए साहब।
हाँ साहब, गलती हो गई, मैंने एक ही रुपए की नोट दी थी, फटी हुई।
अच्छी, कैसी दुनिया है।
तुम एक सच्चे और भोले आदमी मालूम होते हो। कल से नौकरी पे आ जाना।
धन्यवाद।
ता थई थई ता थई थई ता थई थई ता थई थई ता थई ता थई ता थई ता थई। नमस्ते जी।
नमस्ते बेटी गीता। समय कैसे बदल जाता है, कौन कह सकता था कि एक दिन तुम्हें उसी स्कूल में नौकरी करनी पड़ेगी जिसकी बुनियाद तुम्हारे पिताजी की सहायता से रखी गई।
जी, मुझे उस बात का कोई दुख नहीं। जीवन में नर्म गर्म, ऊंच नीच, हर चीज का अभ्यास होना चाहिए।
जीती रहो बेटी, बड़े नेक विचार हैं तुम्हारे। हाँ देखो बेटी, हमारे स्कूल के सालाना उत्सव को कामयाब बनाना तुम्हारा ही काम है। इस बार शहर के बड़े बड़े आदमी आ रहे हैं।
आप चिंता न कीजिए, मैं दिन रात मेहनत करके स्कूल का नाम रोशन करूंगी।
शाबाश बेटी।
गीता, गीता, ठहरो गीता। आओ गीता, मैं तुम्हें छोड़ देता हूं।
शुक्रिया। अब हमारी हैसियत मोटर में जाने की नहीं है।
गीता, तुमने मुझे गलत समझा है। तुम्हारी अमीरी या गरीबी से मेरा कोई संबंध नहीं। मैं तो तुमसे शराफत के नाते कह रहा था।
शराफत? बहुत देर में ख्याल आया। ये मत भूलिए कि मैं उस बाप की बेटी हूँ जो शराफत के सही माने जानते हैं। नमस्ते।
मामा, तुम्हारा कन्हैया अपनी मेहनत और कोशिश से आज कुछ कमाने के काबिल हो गया है। ये है मेरी पहली तनख्वाह, मुझे आशीर्वाद दो।
कल रात से कुछ घबराहट सी हो रही है पार्वती।
मैंने डॉक्टर को फोन कर दिया है, आते होंगे।
अंटू शंटू कहाँ तुम?
चाचा चाचा चाचा।
अरे अंटू शंटू, ये बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूं?
क्या क्या?
पहले आंख बंद करो। अब आंख खोलो। चॉकलेट एक अंटू के लिए, एक शंटू के लिए।
चाचा हाथ में क्या हुआ?
हाथ में बेटा कुछ नहीं, कुछ नहीं। देखो दादा को नहीं बोलना, हाँ दादा को नहीं बोलना। चलो दादा को मिले, चलो
दादाजी दादाजी, कन्हैया चाचा आए हैं।
हाँ अरे अच्छा, और पार्वती अभी रहने दो, छुपा दो सब, कन्हैया परेशान हो जाएगा।
चॉकलेट खाएगा। क्या मामा?
हाँ कन्हैया।
ये क्या मामा, इतने कमजोर हो गए हो?
अच्छा तबीयत तो बिल्कुल ठीक है।
तबीयत तो ठीक है ना?
अरे वाह, तेरा काम धाम कैसे चल रहा है?
बिल्कुल फर्स्ट क्लास मामा।
अच्छा अच्छा, बैठ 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 कन्हैया बैठ।
मामी, ओ मामी कैसी हो तुम?
बिल्कुल अच्छी हूँ बेटे, कितने दिनों के बाद तेरी मीठी आवाज कानों में पड़ी। लक्ष्मी कहाँ है?
घर में।
अच्छा
अच्छा क्या? अच्छा
सुन, चूल्हा चौका खुद संभालती है, लेटी रहती है?
मामी, क्या वो लूली लंगड़ी है जो लेटी रहेगी?
ओहो, अरे ये बात नहीं।
तो और क्या बात है? रोटी बनाती है, झाड़ू बर्तन करती है, मेरे कपड़े धोती है।
तू तो मूर्ख का मूर्ख है, मैं कुछ और पूछ रही थी।
देखो मामा, मामी की हर बात के दो मतलब होते हैं। अगर मैं ना समझूं तो मैं मूर्ख का मूर्ख।
अरे तू मूर्ख है, तेरी मामी पूछ रही है कि लक्ष्मी क्या
हाँ हाँ, क्या क्या?
इस वक्त लक्ष्मी, ये औरतों वाली बातें हैं। अरे
ओ मामा तुम भी कमाल करते हो, ये औरतों वाली बात का जवाब मर्द कैसे देगा?
अरे ठीक ही तो कह रहा है पार्वती, तुम इससे क्यों पूछ रहे हो, लक्ष्मी से पूछ लेना।
लेकिन क्या पूछोगी?
यही कि तुम दोनों को हमारी याद आती है या नहीं।
मामी सच बात बोलूं, मैं तुम दोनों को जरा भी याद नहीं करता।
क्यों?
याद तो उनकी आती है जो भूल गए हो। तुम दोनों तो मेरे रोम रोम में बसे हो, फिर याद करने का सवाल ही कहां पैदा होता
अरे वाह, अरे वाह, क्या जवाब दिया तूने, बाहर की हवा खाकर बड़ा सियाना हो गया तू। अब ये बता आजकल कामकाज क्या कर रहा है?
है। मामा आजकल मैं लोहे की मिल में काम करता हूं। बड़ी मेहनत का काम है मामी। दिन भर काम करने के 3 रुपए मिलते हैं और जब रात पाली होती है तो 2 रुपए और, सब मिला के 5 रुपीज, 5 रुपीज।
गुड गुड,
मामा अब मैं निखट्टू कन्हैया नहीं रहा, अब मैं कमाऊ बेटा हूं, कमाऊ बेटा। हाँ।
बड़ी खुशी की बात है कन्हैया, बड़ी खुशी की बात है।
अरे असली बात तो भूल ही गया।
क्या?
मामा आंख बंद करो, आंख बंद करो ना मामा। हाँ अब खोलो।
देखा, तुम्हारा मन भाता सिगरेट पियोगे तो नशा आ जाएगा मामा।
अरे बेवकूफ, अपनी मेहनत की कमाई मुझ पर क्यों बर्बाद करता है? इन्हीं रुपए से लक्ष्मी को धोती ले देता, कोई काम की चीज खरीद लेता।
देखो ना मामी, अब मैं सिगरेट लाया हूं तो क्या मामा को पीने नहीं चाहिए?
कितने प्यार से बेचारा सिगरेट लाया है और आप इसे डांट रहे हैं।
क्या बच्चों जैसी बातें करती हो।
मामा, ए मामा, एक सिगरेट मुंह में रख लो और मैं उसे पुराने जमाने की तरह ऐसे सुलगाऊंगा।
अरे तू जानता है मैं सिगरेट छोड़ चुका। क्या हुआ?
कुछ नहीं मामा, ऐसे ही।
अरे देखा क्या हुआ, कैसे चोट लगी?
कुछ नहीं मामा, वो एक मजदूर का हाथ मशीन में आ गया था, मैं उसे बचाने गया तो मुझे भी जरा सी चोट लग गई।
तू हमेशा दूसरों का ही ख्याल करता रहेगा और कभी अपना भी ख्याल किया कर, वरना बुद्धू का बुद्धू रह जाएगा जिंदगी में।
मामा, मामा,
ये क्या सेठ जी, मैंने आपको लेटने के लिए कहा था और आप बैठे हुए हैं, ये बहुत बुरी बात है।
क्या हुआ डॉक्टर, मामा की तबीयत ठीक नहीं है?
अरे नहीं, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक है।
तुम झूठ बोलते हो मामा।
डॉक्टर, इससे कहो ना कि मेरी तबीयत ठीक है, वरना ये घर नहीं जाएगा।
कन्हैया, सेठ जी बिल्कुल ठीक है, तुम फिक्र ना करो, जाओ घर जाओ।
तुम सच कहते हो डॉक्टर?
हाँ हाँ, मैं सच कह रहा हूँ।
अरे सच है।
तो ठीक है, तो मैं जाता हूँ।
जा जा जा।
मामी, मामा का ख्याल रखना, गर्म पानी का सेक करती रहना और हाँ, पाँव दबाना नहीं भूलना।
अच्छा बेटा।
अच्छा मामा, मैं जाता हूँ।
अच्छा, जयराम जी, जयराम।
जयराम जी की।
सर से पाँव तक भोला है बेचारा।
लेकिन आप तो भोले नहीं हैं, अब घर से काम नहीं चलेगा, आपका नर्सिंग होम में दाखिल होना बहुत जरूरी है।
अरे डॉक्टर, नर्सिंग होम क्यों भेजते हो, घर ही में रहने दो मुझको।
सेठ जी, मैं आपका बरसों का डॉक्टर हूँ, आपको गलत राय नहीं दूंगा।
डॉक्टर तो कह के चले गए कि पिताजी को अस्पताल में दाखिल करा दीजिए। अरे डॉक्टर का क्या बिगड़ता है, उनको थोड़ा ही अस्पताल का बिल देना है।
वो तो आप लोगों को भरना होगा। हमारे पास जैसे दौलत के अंबार लगे हैं, अगर अस्पताल में दाखिल होना जरूरी ही है तो तुम्हारे पिताजी किसी खैराती अस्पताल में क्यों नहीं चले जाते? हाँ हाँ, ठीक ही तो है, वहाँ भी तो लोगों का इलाज होता है। आप लोग पिताजी के लिए परेशान ना होइए, मेरे होते हुए ये नौबत कभी नहीं आएगी।
तू दुनिया को ये दिखाना चाहते कि हमें डैडी की परवाह नहीं, सिर्फ तू ही एक उनकी मददगार है।
डांसिंग स्कूल में नौकरी करके चार पैसे क्या कमाने शुरू कर दिए कि जमीन पर पाँव ही नहीं पड़ते।
मैं तुमसे पूछना ही चाहता था कि ऐसी जलील नौकरी करके तुमने खानदान के नाम को बट्टा क्यों लगाया?
मेरे मजदूरी करने से खानदान की इज्जत चली गई। भैया, छोटा मुंह और बड़ी बात होगी अगर मैं आपसे ये पूछूं कि पिताजी का बाल बाल कर्ज में फंसा हुआ है और आप लोग चैन की बंसरी बजा रहे हैं, क्या ये बात हमारे खानदान का नाम रोशन कर रही है?
तुम्हारी उम्र ये बातें करने की नहीं।
जब पानी सर से ऊंचा हो जाए तो बोलना ही पड़ता है। गीता, तू हद से आगे बढ़ रही है। हद से आगे बढ़ना मैंने आप लोगों से ही सीखा है। जब लक्ष्मी भाभी पर चोरी का इल्जाम लगाया गया था तो उस वक्त ये हद कहाँ थी? जब पिताजी को तुमने अच्छे सिगरेट पीने का ताना दिया था तो उस वक्त तुम्हें इस हद का ख्याल ना आया? इस घर से दौलत क्या विदा हुई, आप लोगों के दिलों से पिताजी के लिए प्यार और इज्जत भी रुखसत हो गई। आज आप लोगों की बेरुखी एक एक पल उन्हें मौत की तरफ घसीट कर ले जा रही है। जानते हैं आज वो दिल ही दिल में क्या सोचते हैं?
क्या सोचते हैं?
यही कि उनके आप जैसे फरेबी और झूठे बेटे ना होते, सिर्फ एक नहीं जैसा बेटा होता।
बहुत अच्छा किया भैया, छोटी बहन के मुंह पर तमाचा मारकर खानदान का नाम रोशन कर दिया। मैं तुम्हारे तमाचे को भी इस साल की राखी का नजराना समझूंगी।
शाबाश बेटी, शाबाश।
पिताजी,
तुम लोग आपस में एक दूसरे का मुंह क्या ताक रहे हो? गीता ने जो कुछ कहा है सच कहा है। अगर तुम सबकी जगह अकेला कन्हैया मेरा बेटा होता तो मैं अपने आप को भाग्यवान समझता। जाओ जाओ, लेकिन ये भी सुनकर जाओ, तुम लोग इतने गिर चुके हो कि सच को बर्दाश्त नहीं कर सके, इसलिए आज तुमने मेरी मासूम बच्ची पर हाथ उठाया।
पिताजी मुझे क्षमा कर दीजिए, मैंने मूर्खता में भाइयों और भाभियों से न जाने क्या क्या कुछ कह दिया।
ठीक किया बेटी, जबान तेरी थी, ख्यालात मेरे ही थे, लेकिन इन बहरों के आगे क्या शहनाई बजाना। माफ कर देना बेटी, मैं तेरे लिए कुछ नहीं कर सका बेटी, तेरे लिए कुछ नहीं कर सका।
मुझे जब अपनी गुजरी जिंदगानी याद आती है तो बस एक मेहरबान की मेहरबानी याद आती है। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम, मेरे मोहसिन, मेरे करम फरमा, वो मेरा गम था या खुशी मेरी, हर जगह तूने मेरा साथ दिया। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम, मेरे मोहसिन, मेरे करम फरमा, वो मेरा गम था या खुशी मेरी, हर जगह तूने मेरा साथ दिया। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम।
कौन था तू, कहाँ से आया था, आज तक मैंने ये नहीं जाना। तू मेरी रूह था मगर मैंने तेरे जाने के बाद पहचाना। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम, मेरे मोहसिन, मेरे करम फरमा। वो मेरा गम था या खुशी मेरी, हर जगह तूने मेरा साथ दिया। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम। तू सुदामा भी है कन्हैया भी, कन्हैया कन्हैया। तू सुदामा भी है कन्हैया भी, तू भिखारी भी और दाता भी। तेरे सौ रंग है मेरे प्यारे, तू ही प्यासा है तू ही झरना भी। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम, मेरे मोहसिन, मेरे करम फरमा। वो मेरा गम था या खुशी मेरी, हर जगह तूने मेरा साथ दिया। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम।
तू मेरी बेबसी के आलम में जब कभी मुझको याद आता है, सोच कर मेहरबानियाँ तेरी, दिल मेरा बैठ बैठ जाता है। आखिरी अर्ज़ मेरी तुझसे है, हर खता मेरी दरगुजर करना। वो घड़ी आ रही है जब मुझको इस ज़माने से है सफ़र करना। ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम, ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम, ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हमदम, ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे हम।
उस दिन जब मैं सिगरेट लेकर गया, मामा बीमार थे, डॉक्टर भी वहां पर था। मामा ने मुझ पर बहुत गुस्सा किया। छी छी छी, वो दिन बहुत खराब था। लेकिन आज तो मैं मामा को सिगरेट पिलाकर ही छोड़ूंगा। सिगरेट पीते ही मामा की तबीयत बिल्कुल ठीक हो जाएगी, वो बहुत खुश होंगे। लक्ष्मी, अरे लक्ष्मी, अब आओ भी ना।
आई तैयार हूँ।
ओहो, मामा के यहाँ जाने के लिए भी तुझे इतना बनने संवरने की जरूरत है?
बनी सौरी तो जन्म से हूँ।
ये क्या है?
सिंदूर, वो पड़ोस में बंगालन है ना, उसने कलकत्ता से मंगाया था, मामी के लिए ले जा रही हूँ।
हाँ हाँ, बहुत अच्छा किया, आओ चले।
मामी, मामी,
कन्हैया, तेरा मामा चला गया। कन्हैया, तेरा मामा चला गया।
मामी, मामी, ओ मामी, क्या हो गया मामी? मामा कहाँ चले गए मामी? मेरे मामा कहाँ चले गए, कहाँ चले गए? ओ मामी, मामी, मैं मामा को तुम्हारे पास छोड़ के गया था, तुम्हारे पास छोड़ के गया था मामी। तुमने मामा को क्यों जाने दिया, क्यों जाने दिया मामी? बोलो मामी, मुझे खबर क्यों नहीं की मामी? तुमने क्यों नहीं खबर की? मामी अब क्या होगा मेरे मामा को? क्या होगा मामी, क्या होगा मामी, अब क्या होगा? मेरे मामा कहाँ चले
राम, तुम्हारे पिताजी की जिंदगी एक बादशाह आदमी की जिंदगी थी। उनकी क्रिया भी धूमधाम से होनी चाहिए और उसकी खबर उनके तमाम दोस्तों को भेज देनी चाहिए।
चौधरी साहब, पिताजी के दोस्त कम है, कर्ज खास ज्यादा, फिर ऐसे लोगों को खबर देने से क्या फायदा? पिताजी का जीवन आराम से गुजरा, आराम से उनकी मृत्यु हुई, धूमधाम से उनका क्रियाक्रम करने से क्या उन्हें स्वर्ग मिल जाएगा?
लेकिन हमें तो अपना फर्ज ठीक तरह से निभाना चाहिए।
मेरी राय में तो ऐसी फिजूल रस्मों पर रुपया बर्बाद करना बेकार।
ठीक ही तो है, पिताजी खुद फजूल खर्ची के खिलाफ थे।
कोई बात नहीं, इस फर्ज को मामूली तरीके से पूरा कर देते हैं।
अब उसकी भी क्या जरूरत है बच्चों, क्रियाक्रम श्रद्धा से की जाती है, उस क्रियाक्रम से क्या फायदा जो मजबूरन फर्ज समझकर की जाए। जब वो जिंदा थे तो मैंने उनकी सेहत के लिए तुम लोगों से कृष्ण पूजा के लिए रुपए मांगे थे और तुमने मुझे टका से जवाब दे दिया था। अब तो वो इस दुनिया में ही नहीं है जो तुम्हारे जी में आएगा।
भाभी, हिंदू धर्म की रीत के अनुसार क्रिया के बगैर गति नहीं होती। क्रिया में गौदान भी होना चाहिए और ब्राह्मण भोज भी, तभी सेठ जी की आत्मा को शांति मिलेगी।
अरे भाई, इसे जरा पकड़ो।
लक्ष्मी, तू जल्दी से सारी चीजें अंदर ले जा।
तुम लोग बाहर जाओ, तुम लोग मेरे साथ आओ।
मामी को जल्दी से बोला, चलो जल्दी, शाबाश। ये आंखें फाड़ फाड़ के क्या देख रहे हो? ये सब तुम्हें करना चाहिए था और तुम किराया के ब्राह्मण की तरह खड़े हो।
ये सब सामान कहां से आया?
कहीं से भी आया, आ तो गया, लेकिन ये दान पुण्य ब्राह्मण भोज तुम्हारे हाथ से होगा, इसलिए कि इत्तेफाकन मामा के सबसे बड़े बेटे तुम हो। पंडित जी।
अजी, इसके पास इतना सब कुछ खरीदने के लिए रुपया कहाँ से आया? माता जी के पास अब भी सब कुछ है, छुपाकर इसे रुपए दे दिए होंगे।
कन्हैया, कन्हैया।
माँ, अब क्या हम तुम्हारे दुश्मन हो गए? क्या ये तुम्हें शोभा देता है कि दूसरों के सामने अपने बेटों का मुंह काला करो?
क्या कह रहे हो राम?
ठीक ही तो कह रहे हैं भैया, हमारे होते हुए डैडी की क्रियाक्रम का प्रधान तुमने कन्हैया को क्यों बना दिया?
जो रुपए तुमने कन्हैया को दिए वो अगर तुम हमें देती तो क्या हम ये सब इंतजाम नहीं कर सकते थे?
सच है।
मेरे पास कौन सा खजाना रखा है जो मैं कन्हैया को दे?
तो फिर कन्हैया गोदान के लिए गऊ, गरीबों के लिए खाने पीने का सामान कहां से लाया? तुम चुप रहो।
सच बात नहीं। कन्हैया।
क्या हुआ मामी?
बता, ये चीजें तूने कैसे खरीदी?
मामी, तुम्हारे दिए हुए रुपयों से खरीदी हैं।
मेरे दिए हुए रुपयों से?
कन्हैया सब कुछ छोड़ सकता है, लेकिन सच बोलना नहीं।
कन्हैया, कन्हैया मेरे सर की कसम खा, क्या ये रुपए मैंने तुझे दिए?
मामी, तुम्हारी सौगंध, मामा की पवित्र याद की सौगंध, ये सब कुछ तुम्हारा ही तो दिया हुआ है।
मेरा?
हाँ मामी, इतनी जल्दी भूल गई? हमारी शादी पर तुमने लक्ष्मी को जेवरों से भरा हुआ डब्बा दिया था, मैंने ये सामान लाने के लिए वो जेवर बेच दिए।
क्या लक्ष्मी?
लक्ष्मी, तूने जेवर बेच दिए।
मामी, किसी पराये के लिए तो नहीं बेचे, हमारे पूज्य मामा की आत्मा को शांति देने के लिए बेचे।
राम, सुन लिया, सुन लिया सच्चाई क्या है?
तो क्या हुआ, हमारी चीज हमें वापस दिए, कोई एहसान नहीं किया। लेकिन कन्हैया, हमारे होते हुए तुझे चौधरी बनने का क्या हक है? पिताजी का बेटा तू है या हम?
वाह वाह, क्या बेटे हैं। बाप कर्ज का बोझ उठाए इस दुनिया से चल बसा और बेटे अपने अपने कारोबार का माल हजम किए बैठे रहे। इतना भी ख्याल ना आया कि घर में जवान बहन है, उसकी शादी करनी है, उसके हाथ पीले करने हैं।
हमदर्द तो यूं बनता है जैसे पिताजी की कर्ज ये चुकाएगा और गीता की शादी भी यही करे।
हाँ हाँ करूंगा, एक दिन ये भी करके बताऊंगा। मामा का कर्ज भी उतारूंगा और गीता की शादी भी करूंगा। फिर दुनिया वालों को पता चलेगा कि सपूत कौन है और कपूत कौन।
तेरी ये मजाल, हमारी रोटियों पर पला हुआ हमें कपूत कहता है।
देखा मामी, देखा, राम ने मुझे मारा, लेकिन आज ये मार मैं चुपके से सह जाऊंगा। इसलिए नहीं कि मुझ में हाथ उठाने की हिम्मत नहीं। अगर मैं चाहूं तो इसकी हड्डी पसली एक कर दूं।
कन्हैया, कन्हैया तू यहाँ से चला जा।
मामी,
याद रख, फिर कभी इस घर में आया।
मामी कसूर तुम्हारे बेटों का, निकाल मुझे नहीं हो।
कन्हैया, कन्हैया, क्या तू उम्र भर मूर्ख ही रहेगा? जब इस घर में तेरे सर पे प्यार से हाथ रखने वाला चला गया तो तू क्यों बार बार आता है? अब यहाँ के मेरी आंखों के सामने मार खाता रहेगा। जा, निकल जा यहाँ से।
मामी, मामा का क्रियाक्रम पूरा हो जाए उसके बाद चला जाऊंगा।
क्रियाक्रम तो बेटों का धर्म होता है, जब वही अपना धर्म भूल गए तो तुझे धर्मात्मा बनने की क्या जरूरत है? जा, निकल जा यहाँ से।
मामी,
याद रख कन्हैया, आज के बाद अगर तूने इस घर के दहलीज के अंदर पांव रखा तो मेरी लाश देखेगा।
मामी,
हाँ हाँ, मेरी लाश देखेगा। कन्हैया, कन्हैया चला जा यहाँ से, मैं कहती हूँ चला जा, फिर कभी इस घर में नहीं आना।
मामी ऐसा रखो, मामी ऐसा रखो, रखो। मैं चला जाता हूँ, मैं चला जाता हूँ। लक्ष्मी आओ।
नादिनिधनो देवा शंख चक्र गदाधरा यः स्मरेत् पुंडरीकाक्षं प्रेत मोक्ष वरदो भव। अयोध्या मथुरा माया काशी कांची अवंतिका पुरी द्वारावती चैव सप्तैते मोक्षदायका।
ये लीजिए प्रसाद। कब तक इस तरह बैठे रहेंगे?
और चारा भी क्या है लक्ष्मी, मामा का घर मेरी आंखों के सामने बर्बाद हो रहा है और मैं कुछ नहीं कर सकता।
लेकिन इस तरह हिम्मत हारने से भी तो कुछ नहीं होता।
हिम्मत ना हारूं तो क्या करूं? मुझ जैसा 5 रुपए रोज कमाने वाला इंसान मामा का लाखों का कर्जा कैसे चुका सकता है? गीता की शादी कैसे कर सकता है?
जहाँ अच्छी नीयत होती है वहाँ सब कुछ हो सकता है।
नहीं लक्ष्मी, अच्छी नीयत का दौलत से कोई ताल्लुक नहीं। आजकल के जमाने में दौलत कमाने के लिए आदमी को चालाक, चतुर और पढ़ा लिखा होना चाहिए, और मैं ठहरा गवार, मूर्ख, नादान, अनपढ़। मैं क्या कमा सकता हूं?
इतने सारे शब्द आपने अपने ही बारे में कैसे सोच लिए? आपके जैसा एक और भी नादान और अनपढ़ है।
मेरे जैसा?
सारी दुनिया में देखे हैं दो अनपढ़ नादान, एक तुम दूजे भगवान, एक तुम दूजे भगवान। सारी दुनिया में देखे हैं दो अनपढ़ नादान, एक तुम दूजे भगवान, एक तुम दूजे भगवान। जिसने ये संसार बनाया, बोलो किसने उसे पढ़ाया। जिसने ये संसार बनाया, बोलो किसने उसे पढ़ाया। दुनिया को सिखलाने वाला किसके घर से सीख के आया। इस पर भी वो नाम का भोला, बांटे सबको ज्ञान, बांटे सबको ज्ञान। सारी दुनिया में देखे हैं दो अनपढ़ नादान, एक तुम दूजे भगवान, एक तुम दूजे भगवान। कहाँ पढ़े ये चांद सितारे, जो देते जग को उजियारे। उस ज्ञानी से मूरख अच्छा, जो दुनिया के काम सवारे। पास है के धन सेवा का वो सच्चा धनवान, वो सच्चा धनवान। सारी दुनिया में देखे हैं दो अनपढ़ नादान, एक तुम दूजे भगवान, एक तुम दूजे भगवान। जो अपने बल को पहचाने, हार किसी से क्यों वो माने। जो अपने बल को पहचाने, हार किसी से क्यों वो माने। कर्म को अपने धर्म जो समझे, कौन आएगा उसे झुकाने। छोड़ उदासी कहे ये दासी, ओ भोले इंसान, ओ भोले इंसान। सारी दुनिया में देखे हैं दो अनपढ़ नादान, एक तुम दूजे भगवान, एक तुम दूजे भगवान।
इस घर में तुम सबके अलग अलग हिस्से हो, अपना खाओ अपना पकाओ, क्यों एक दूसरे के रोटी को देखें?
दीदी, कभी भाई भाई भी एक घर में अलग हो सकते हैं?
अरे भैया, तुमने तो दुनिया देखी ही नहीं। किसी सियाने आदमी ने कहा है ना कि माँ और बेटी चाहे एक ही हों, लेकिन उनके पेट और मुंह दो ही होंगे।
तो दीदी, तुमने ये भी सोचा होगा कि घर के किस हिस्से में किसे रहना चाहिए।
तूने पूछ ही लिया है तो मैं बताए देती हूँ। मंगला भाभी का हिस्सा पूरब वाला होगा और ऊपर वाला कमरा पिताजी का, ये इनके हिस्से में आएगा क्योंकि ये घर की सबसे बड़ी है। और सरिता भाभी का हिस्सा हाँ पश्चिम वाला होगा, उसके ऊपर भी कमरा है। और रत्ना का बीच वाला हिस्सा हो गया, उसके ऊपर भी कमरा है।
क्या फैसला किया है।
लेकिन दीदी, तुम एक बात तो भूल गई, माताजी और गीता कहाँ रहेंगी?
अरे हाँ, मैं तो भूल ही गई।
हमारी चिंता न करो बेटी, हमारे लिए कन्हैया वाली कोठरी काफी है।
लेकिन दीदी, तुम कहाँ रहोगी?
मैं?
हाँ।
अरे मेरा क्या, मेरी तो मंगला भाभी है, मैं तो इसी के पास रहूंगी। आखिर अंटू शंटू का ध्यान भी तो किसी को रखना होगा
ना दीदी, मेरे बच्चे तो पहले से बिगड़े हुए हैं।
तो सुधार लेना।
मेरे लिए सरिता भाभी जो है, बेचारी अकेली है, नंद भाभी बैठेंगे तो वक्त गुजर जाएगा।
दीदी, मैं तो कब से उस दिन के इंतजार में हूँ जब कभी अकेले बैठकर किताब पढ़ने का मौका मिले।
ठीक है ठीक है, खुद भी पढ़ना और शाम को भी पढ़ाना। मैं तो पहले ही जानती थी इस घर में तो मेरे लिए रत्ना रानी के सिवाय कौन है।
नहीं नहीं दीदी, मेरा नाम न लो, ये कृपा किसी और पे करना। चलो जी।
तुम लोगों ने सारी उम्र की सेवा का ये फल दिया, तुम लोगों के नाज उठाए, तुम लोगों के लिए झूठ बोला, चुगलियां खाई, और आज मेरे लिए तुम लोगों के पास सिरहाने की भी जगह नहीं। आज मेरा राजा बाप जिंदा होता तो मैं तुम सबको सड़क पर सुलवाती। माँ, माँ, माँ।
रो नहीं बेटी, रो नहीं। देवकी, माँ और बेटी के पेट और मुंह दो होते हैं, लेकिन प्राण एक ही होते हैं।
माँ,
तू मेरे साथ रह जा।
हाँ दीदी, छोटी बहन के होते हुए बड़ी बहन को क्या चिंता। आओ चले।
बनवारी।
गुरुजी,
अगर किसी के यहाँ बच्चा ना होता हो तो उसके हाथ में केला थमा देना।
अच्छा गुरुजी।
ताकि मुझे ये मालूम हो जाए कि उसे बच्चों की जरूरत है।
हाँ।
और अगर कोई शादी करना चाहता हो तो उसे संतरा दे देना।
संतरा।
और अगर कोई बीमार आ जाए तो उसे अंगूर।
अच्छा गुरुजी।
आगे का तो तुझे मालूम है।
हाँ गुरुजी।
हाँ, अब तू जा। वहां से कहाँ जा रहा है? यहाँ पीछे से जा मेरे लाल।
भूल गया भूल गया।
मन की आंखें।
चलो भाई, पीछे पीछे लाइन में लाइन में लाइन में चलो, लाइन चलो भाई चलो, हाँ हाँ भाई, सुनिए, महाराज के लिए कुछ चढ़ावा तो लेते जाइए।
लाइन लगा लो, लाइन लगा लो, पहला नंबर मेरा है। मैं तो भूल ही गया था। लाइए लाइए।
देखिए महाराज आजकल डाइटिंग पे हैं।
डाइटिंग पे?
हाँ, और फल किसमें कुछ नहीं खाते। आपको क्या कष्ट है?
वैसे तो भगवान का दिया बहुत कुछ है, लेकिन एक संतान ही नहीं होती। मेरा मतलब बच्चा।
संतान, ये तो महाराज के बाएं हाथ का खेल है।
अच्छा,
आप केले लेते जाइए, महाराज केले बड़े शौक से खाते हैं।
लाइए लाइए।
2 रुपये।
ओह, 2 रुपए भी देना पड़ेंगे।
जी
ये रुपया रखिए, छुट्टा नहीं है मेरे पास।
नहीं सुनिए,
गधे महाराज की जय हो, गधे महाराज की जय हो। महाराज
बस, महाराज तेरी मनोकामना खुद बताएंगे। महाराज, इस प्राणी की क्या इच्छा है? क्या कहा?
संतान। करेक्ट महाराज, मेरी यही इच्छा थी। महाराज मेरी मनोकामना पूरी कर दो महाराज।
पूरी हो जाएगी, पूरी हो जाएगी, लेकिन तू खड़ा हो जा। निकल निकल, शाबाश शाबाश शाबाश। ये ले, ये है पार्ले पेपरमेंट। इसके 3 टुकड़े करके अपनी बीवी को दे देना। एक सुबह, एक दोपहर में, एक रात को 11:45 बजे बाद।
महाराज ये पेपरमिंट मैं बीवी को दे दूंगा, बच्चा हो जाएगा।
अवश्य होगा।
तुम्हारा काम हो गया?
इसके 3 टुकड़े करके लेना।
कर लेना।
महाराज, महाराज जी,
<laughs>
<laughs> कुंवारे हो, घर में रिश्ते आते हैं और टूट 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 जाते हैं।
आपको कैसे पता चला?
तुम्हारे आने से एक सेकंड पहले महाराज ने मुझे बताया कि एक कुंवारा आएगा, <laughs> उसे बीवी दिलवा देना और हम दिला देंगे।
ले लीजिए। मेरी किस्मत में बीबी है।
एक नहीं दो दो।
हट जाओ भाई, हट जाओ।
अरे कौन है भाई, कहाँ जा रहे हो?
मैं नत्थु धोबी, मेरा गधा गुम हो गया है। ये फोटो मेरे गधे से बहुत मिलती जुलती है, शायद इधर किधर होगा।
भाई साहब, यहाँ पर कोई गधा वधा नहीं, यहाँ पर तो गधे महाराज है।
नहीं नहीं, मेरे गधे का नाम महाराज नहीं, मेरे गधे का नाम मोती है। मोती, मोती, मोती। ये मेरे मोती की आवाज है। ये मुझे बुला रहा है, मुझे बुला रहा है, मुझे बुला रहा है। कहाँ है मेरा मोती? मेरा बच्चा किधर है? किधर है मेरा बच्चा? मेरा बच्चा,
सब गड़बड़ हो गया। क्या हुआ? गधे का असली मालिक आ गया,
मर गए।
ये मेरा बच्चा है, ये मेरा गधा है।
अरे तो मैंने कब कहा कि मेरा है? देख भाई, तू अपना गधा भी ले जा और जो भी हमने कमाया उसमें से आधा तू भी ले ले।
नहीं, मुझे पाप की कमाई नहीं चाहिए, तुम चोर हो।
बनवारी, इधर से जाकर रस्सी लेकर आ, मैं इसको गधे के साथ बांध दूंगा।
भाइयों, अंदर गधा महाराज नहीं, मेरा गधा मोती है, मोती। ये आदमी तुमको उल्लू बना रहा है, सब ढोंग है। आओ मेरी मदद को। कहाँ है वो बदमाश?
दुनिया की आंखों में धूल झोंकते हो। लानत है तुम पर और तुम्हारी करतूतों पर। लक्ष्मी, चलो यहां से, हम ऐसे आदमी के साथ नहीं रहेंगे।
कन्हैया, कन्हैया, मैं तुम्हें रोकना नहीं चाहता, लेकिन जाने से पहले मेरी बात सुनते जाओ।
मैं कुछ नहीं सुनना चाहता।
क्या हुआ भैया, ये तुम पर क्यों बिगड़ रहे हैं?
लक्ष्मी, इसे भैया ना कहो, ये झूठा है, फरेबी है, ढोंगी है।
ये क्या कह रहे हैं आप?
लक्ष्मी बहन, कन्हैया ठीक कह रहा है। मैं तुम लोगों के साथ बैठने के लायक नहीं रहा।
आप पछताने से क्या फायदा? गधा दिखाकर दुनिया को गधा बनाते हो। चलो लक्ष्मी।
कन्हैया, मैं जो कुछ भी हूं लेकिन बेगाना नहीं। लक्ष्मी मेरी सगी बहन और मैं ही हूं लक्ष्मी का भाई मधु।
ये नया ढोंग रचा रहे हो?
अब तुम्हें यकीन दिलाने के लिए मेरे पास कोई सबूत नहीं, सिवाय इसके कि हमारे पिता का नाम केदारनाथ था और हमारी माँ का नाम माया देवी।
भैया, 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 तुमने पहले क्यों नहीं बताया मुझे?
हाँ बहन, मेरी बहन, मैं तो कहना चाहता था, लेकिन उस रोज कन्हैया के गुस्से से मैं डर गया, ये सोचकर कहीं तुम लोग मुझे छोड़कर चले ना जाओ। कन्हैया, मुझे एक बार माफ कर दो भैया। मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं कसम खाता हूँ, अगर तुम लोग मेरे साथ रहोगे तो मैं ये झूठ और मक्कारी का धंधा छोड़ दूंगा।
अब तक तो मैंने दुनिया को गधा बनाया, लेकिन अब मैं गधे की तरह मेहनत करूंगा। मुझे एक बार माफ कर दो कन्हैया।
तुम क्या समझते हो, तुम मेरी बीवी के भाई हो तो मैं तुम्हारी ये करतूत माफ कर दूंगा? कभी नहीं।
सुनिए, ये मेरे माँ बाप की निशानी है, ऐसी भी जिद किया।
ओ दूल्हा भाई, अरे अब तो अपने सालों को माफ कर दो यार।
ठीक है ठीक है, लेकिन अपना वादा नहीं भूलना, समझे?
नहीं।
आम और खास को इत्तला दी जाती है कि सेठ शांति स्वरूप का मकान जो मुबलक 5 लाख रुपए के एवज में लाला करमचंद मालिक करमचंद एंड सन के पास गिरवी पड़ा है, वो बतारीख 15 दिसंबर को 11 बजे दिन के नीलाम किया जाएगा। बहुक्म सरकार हिंद।
राम, श्याम, सुना तुमने? सुना, करमचंद हमारी हवेली नीलाम करवा रहा है।
हाँ मां, पर इसमें इतनी हैरानी की क्या बात है, ये तो होना ही था।
फिर हम लोगों का क्या होगा? इस घर के सिवा और कौन सा ठिकाना है हमारा?
मेरे दफ्तर के ऊपर एक कमरा खाली है, मैंने तो वहां चले जाने का फैसला कर लिया।
और जब तक मुझे कोई जगह नहीं मिलती, मैं किसी दोस्त के यहाँ वक्त गुजार लूंगा।
माँ, तुम इतनी चिंता क्यों करते हो? गीता, देवकी और तुम्हारे लिए कहीं एक कमरा किराए पर ले दूंगा। हाँ, किराया मुझे ही देना पड़ेगा तो ठीक है, दे दूंगा।
किराया दे दोगे? बड़ा एहसान करोगे बेटे। बेशर्म, पुरखों की इज्जत के लिए बेटे अपनी जान दे दिया करते हैं। इतने बड़े आदमी के बेटे होकर तुम्हारे दिल कैसे इतने छोटे हो गए? क्या तुमसे इतना भी नहीं हो सकता? थोड़ा सा रुपये अपने पास से निकालकर थोड़ा और कहीं से इंतजाम करके अपना वो घर बचा लो जिसमें तुम्हारे पिता ने अपने प्राण छोड़े थे।
मगर माँ, इतना रुपया इकट्ठा करना नामुमकिन है।
अरे कमबख्तो, माँ के दूध की कीमत इतनी तो चुका दो कि मेरी आत्मा मेरे शरीर को एक किराए के मकान में न छोड़े। कम से कम मेरा मुर्दा तो इस घर से निकलने दो।
ओहो, तुम समझते क्यों नहीं हो मां? ये घर नीलामी में 10-15 लाख रुपए में बिकेगा। करमचंद का कर्ज चुकाने के बाद हम तीनों भाइयों को कम से कम 2-2, 3-3 लाख रुपए मिलेंगे। उन रुपयों से हम अपना अपना घर बना लेंगे। आखिर पुरानी लकीर को हम कब तक पीटते रहे? बदले हुए जमाने के साथ हमको भी बदलना चाहिए।
तुम बदल जाओ, वक्त बदल जाए, लेकिन मैं नहीं बदलूंगी, मैं नहीं बदलूंगी। मैं तो सिर्फ इतना ही जानती हूँ, जिस घर में मैं महारानी बनकर आई थी उस घर से मेरी लाश ही निकलेगी। हे भगवान, ये मकान नीलाम होने से पहले मुझे इस दुनिया से उठा लेना, इस संसार से उठा लेना।
देवकी दीदी, दीदी ये लो, संभालो अपने लाडले को, ये बहुत बिगड़ गया है।
कन्हैया,
अगर इसे काबू में ना रखा गया तो ये एक दिन खानदान के नाम को जरूर बट्टा लगाएगा।
ये जा जहन्नुम में खानदान के नाम को बट्टा तो लग ही रहा है। करमचंद इस घर की नीलामी करवा रहा है। ये सुनकर माँ को बहुत दुख हुआ और वो बेहोश हो गई। कन्हैया, तुम घर में चलो, शायद तुम्हारी आवाज सुनकर माँ को होश आ जाए।
अच्छा,
चलो चलो।
लेकिन दीदी मैं अंदर कैसे जा सकता हूँ? मामी ने कसम जो दिलाई है। दीदी तुम मामी के पास जाकर बैठो, मैं डॉक्टर को बुला के लाता हूँ। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, कैसी है मेरी मामी? उन्हें होश आया कि नहीं?
कन्हैया, कोई शरीर की बीमारी हो तो इलाज भी करो। सदमे का इलाज वक्त और हालात के पास होता है, डॉक्टरों के पास नहीं।
अब मैं क्या करूं? अंदर भी तो नहीं जा सकता, अपनी मामी को कैसे देखूं?
कन्हैया, माँ अभी तक बेहोश पड़ी है। बेहोश होने से पहले कह रही थी कि मकान नीलाम होने से पहले भगवान मुझे इस संसार से उठा लेंगे।
नहीं दीदी, ऐसा कभी नहीं हो सकता, मेरी मामी अभी बहुत दिन जिएगी। दीदी तुम मामी के पास बैठो, उन्हें होश आए तो कहना कन्हैया कुछ ना कुछ करके ही आएगा।
कन्हैया, जब शांति स्वरूप के अपने ही बेटे चाहते हैं कि उसका मकान नीलाम हो जाए तो फिर तुम क्यों वकालत कर रहे हो?
लाला जी, उस मकान में जहां आज भूतों और चुड़ैलों का निवास है, वहां एक पुण्य आत्मा भी है, और वो है मामी। वही मामी जिसे एक जमाने में आप भी साक्षात देवी मानते थे। मैं सच कहता हूं, मकान के नीलाम होते ही वो देवी अपनी जान छोड़ देगी। लाला जी, इतना बड़ा पाप ना कमाइए।
कन्हैया, मैं जानता हूं कि तुम एक जादूगर हो। उम्र भर तुमने शांति स्वरूप पे जादू डाले रखा और अब अपनी मकनातीसी बातों से मुझे बरगलाने की कोशिश कर रहे हो। चल जाओ यहां से।
लाला जी, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, आपके पाँव पड़ता हूँ, मकान की नीलामी ना कराइए, मेरी मामी को बचा लीजिए, मेरी मामी को बचा लीजिए।
कपड़े मैले न कर, मैं शांति स्वरूप नहीं जो एक नौकर को मुंह लगाता हूं। निकल जाओ यहां से, चलो जाओ यहां से।
की आवाज आ रही, करमचंद खड़ा है। नहीं नहीं, मेरे जीते जी घर नीलाम नहीं होगा, नहीं होगा।
हे भगवान, मैं तुमसे अपनी मामी की जान की भीख मांगने आया हूँ। भगवान, इसी मंदिर में मामा और मामी ने मुझे तुम्हारे चरणों में पाया था। आज फिर तुम्हारे चरणों में उसी मामी के प्राण और उसी मामा के घर की नीलामी रोकने का वरदान लेने आया हूँ। मेरी मामी तो तुम्हारी पुजारन है, क्या तुम भगवान होकर अपनी पुजारन के विश्वास को तोड़ दोगे? मुझे वरदान दो भगवान कि मेरी मामी के प्राण बच जाएंगे, मेरे मामा के घर की नीलामी नहीं होगी। मुझे वरदान दो भगवान। वरदान देते हो या नहीं तो मैं भी यहां से नहीं जाऊंगा, यहीं पड़ा रहूंगा, तुम्हारे चरणों में अपनी जान दे दूंगा, जान दे दूंगा, अपनी जान दे दूंगा। तुम मेरी क्यों नहीं सुनते हो भगवान? मुझे वरदान क्यों नहीं देते हो?
ड्राइवर, तेज गाड़ी चलाओ, कल सुबह तक हमें बंबई वापस पहुंचना है, वरना सेठ शांति स्वरूप का घर कैसे नीलाम होगा।
इतना बड़ा मकान खरीदने की क्या जरूरत थी?
हमारा कुनबा तो बढ़ता ही रहेगा पार्वती। भगवान ने हमें कन्हैया दिया है, इतने बच्चे दिए हैं, सबकी शादियां होंगी, बहुएं आएंगी, पोते पोतियां होंगे, सब लोग मिलजुल के रहेंगे। दुनिया कहेगी कि हम दोनों जैसे भाग्यवान कौन होंगे जिनके घर में सब लोग प्रेम और मिलाप से रहते हैं।
पिताजी, आप मुझे बताते क्यों नहीं कि आप मुझे कहां ले जा रहे हैं?
तो लो, ये फोटो देखो।
फोटो? किसका फोटो है ये?
ये करोड़पति सेठ भगवान दास की लड़की का है। मैंने इससे तुम्हारी शादी पक्की कर दी है।
मैं किसी करोड़पति की लड़की से शादी नहीं करूंगा।
तो क्या उस भिखारन गीता से शादी करेगा?
जिस तरह सेठ शांति स्वरूप करोड़पति से भिखारी हो गए, कल हम भी हो सकते हैं। अगर मुझे पता होता कि आप मुझे रिश्ते के लिए ले जा रहे हैं तो मैं इस गाड़ी में कभी नहीं बैठता।
चुप रह। गीता से शादी करके तुझे क्या मिलेगा? कल तक उसका मकान भी नीलाम हो जाएगा। सेहरा बांध के क्या फुटपाथ पर सोएगा? तेरी शादी वहीं होगी जहां मैं चाहूंगा।
बस कीजिए पिताजी, बस कीजिए। दहेज के लालच में फूले नहीं समा रहे। उस दौलत को समेट कर क्या फायदा जिसमें किसी की खून की बू आती हो। आज से मेरा आपका कोई संबंध नहीं, मुझे हमेशा के लिए भूल जाइए। ड्राइवर, गाड़ी रोको।
मैं कहता हूँ गाड़ी रोको ड्राइवर, ड्राइवर रोकते हो नहीं? रमेश छोड़ दीजिए पिताजी। रमेश रोकते हो नहीं गाड़ी? रमेश रोको। पिताजी आप छोड़ दीजिए, हट जाइए। पिताजी आप छोड़ दीजिए, हट जाइए। बचाओ, मेरे बच्चे, रमेश, अरे को बचाओ, मेरे बच्चे को बचाओ, मेरे बेटे को बचाओ, मेरे बेटे बचाओ, मेरे बच्चे को बचाओ, मेरे बच्चे, रमेश बेटा, पिताजी, बेटा, रमेश, मेरे बच्चे, मेरे बच्चे, रमेश बेटा, रमेश, कन्हैया, कन्हैया।
आज के बाद अगर तूने इस दहलीज के अंदर पांव रखा तो मेरी लाश देखेगा।
कन्हैया चोरी करने आया है? नहीं नहीं, मैं चोरी करने नहीं आया।
दीवार खान के अंदर क्यों घुसा तू? तू चोर है।
नहीं, मैं चोर नहीं हूँ, मैं चोर नहीं हूँ, मुझे छोड़ दो।
पकड़ो उसे, भागो।
छोड़ दो मुझे, छोड़ दो, मैं चोरी करने नहीं आया। मामी
कन्हैया,
भाभी, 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 मैं आ गया मामी, मैं आ गया, मैं आ गया मामी। ये लो मामी, तुम्हारे कुल देवता कृष्ण कन्हैया का प्रसाद लेके आया हूँ। इसे खा लो मामी, तुम बिल्कुल अच्छी हो जाओगे, बिल्कुल अच्छी हो जाओगे।
लेकिन बेटे, ये सब क्या हो गया तुझे?
कुछ भी तो नहीं हुआ मामी, लो इसे खा लो, खा लो मामी।
माँ, ये चोरों की तरह दीवार पर चढ़कर घर में घुसा है।
कन्हैया, तू दीवार पर चढ़कर क्यों आया? दरवाजे से क्यों नहीं आया?
वाह मामी, इतनी जल्दी भूल गई। तुम्ही ने तो कसम दिलाई थी, अगर मैंने इस घर की दहलीज के अंदर पांव रखा तो तुम्हें कुछ हो जाएगा।
पगले, तूने मेरे बात को वेद वाक्य समझ लिया।
इसने ये भी तो कसम खाई थी कि पिताजी की कर्ज यही चुकाएगा। अब प्रसाद के बहाने इस घर में फिर घुस आया।
यह गलत है माँ जी। कन्हैया अपनी कसम पूरी करके इस घर में आया।
हाँ भाभी, कन्हैया ने मेरी आंखें खोल दी हैं। आज मुझे मालूम हो गया कि दौलत से घर बार जमीन जायदाद खरीदी जा सकती है, लेकिन इंसान की जिंदगी नहीं। कन्हैया ने मेरे बेटे की जान बचाकर सेठ शांति स्वरूप का सारा कर्ज अदा कर दिया। इसके इस एहसान के बदले में मैंने ये घर जो मैं लालच में नीलाम करवा रहा था, इसी के नाम कर दिया है।
तो क्या उनकी आन बच गई? भगवान ने मेरी लाज रख ली।
भाई और भाभियां, मजा तो अब आएगा। अब जाकर अपना अपना घोंसला ढूंढ लो।
देवकी दीदी, ऐसा ना कहो, ऐसा ना कहो देवकी दीदी। राम, राम, श्याम, तुम लोग ये घर छोड़कर नहीं जा सकते। ये घर ना मेरा है ना तुम्हारा, मेरे मामा का है। और जानते हो मामा की इच्छा क्या थी? कि हम सब लोग मिलजुल कर एक साथ इसी घर में रहें। क्या तुम मामा की इच्छा पूरी नहीं करोगे? ये सब मामा के पुण्य का नतीजा है कि आज मेरे मामा की इज्जत बच गई, मेरी मामी की जान बच गई। राम, श्याम, बोलो, हम सब एक साथ मिलकर इसी घर में रहेंगे, इसी घर में रहेंगे ना, रहेंगे ना?
कन्हैया दादा,
माफ करो कन्हैया दादा,
हमें क्षमा कर दीजिए
ये क्या करते हो, ये क्या करते हो? मुझसे माफी क्यों मांगते हो? मैं इतना बड़ा आदमी नहीं हूँ, नहीं हूँ। देखो ना मामी, देखो।
कन्हैया, कन्हैया तू सचमुच बहुत बड़ा आदमी है। तेरा दिल जो बड़ा है, तो बड़ा मेहरबान है बेटे, बड़ा मेहरबान।
माँ जी, इस खुशी के मौके पर लाला जी एक और उधारी फेरना चाहते हैं, मेरा मतलब चुकाना चाहते हैं। बोलिए ना लाला जी।
हाँ भाभी, क्या मैं रमेश के लिए गीता का हाथ मांग सकता हूँ?
कन्हैया।
मामी, हाँ हाँ लाला जी, क्यों नहीं, क्यों नहीं। गीता, गीता, रमेश अपना हाथ ला, ऐसे।
एक राजा की सुन लो कहानी, पहले रहते थे सागर किनारे, अब समाए दिलों में हमारे। याद उनकी रहेगी जहां में, जब तलक है ये चांद और तारे। जो ना मिटाए मिटेगी किसी से, छोड़ी है ऐसी निशानी। एक राजा की सुन लो कहानी, एक राजा की सुन लो कहानी।